नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to Magnet Brains. मैं हूं आपका maths mentor Rahul. Good morning, good afternoon, good evening, whenever you are enjoying this session. Students, मेरे पीछे खड़े सारे टीचर्स, मतलब आपके सामने सारे टीचर्स यहाँ पे खड़े हैं और ये सब आपको क्लास सिक्स टू लेकर एट तक के सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं। और हम हमेशा ये मानते हैं कि अगर हम मेहनत करेंगे और आप पढ़ाई करेंगे तो पक्का एक दिन हम सब होंगे कामयाब। और हमारी कामयाबी बेसिकली इस बात में नहीं है कि हमारे कितने फॉलोअर्स हैं, कितने लाइक्स आ रहे हैं, कितने व्यूज आ रहे हैं, पर हमारी कामयाबी है आपके अच्छे रिजल्ट्स। तो प्लीज़ हमारे साथ अच्छे से हार्डवर्क कीजिए, बहुत सारी पढ़ाई कीजिए और अपने मार्क्स में, अपने एग्जाम में अच्छे अच्छे मार्क्स स्कोर कीजिए, because आप कामयाब होंगे तो वो हमारी सबसे बड़ी दौलत जो हम कमाएंगे वही होगी। ठीक है, चलिए ये तो थोड़ा सा आपके लिए बात है। अब हम शुरू करेंगे हमारी आज का सेशन जो कि फोकस करेगा कक्षा आठवीं पे हमारी जो गणित की किताब है जिसका आदरणीय नाम है ncert exemplar. बहुत ही रिस्पेक्टेड किताब है ये हम सबके बीच, क्योंकि दिखने में बहुत टफ लगती है और एक्चुअली कुछ क्वेश्चन होते भी काफी अच्छे हैं, लेकिन किंतु परंतु काफी अच्छी किताब और एक मस्ट do book है, क्योंकि अगर इसको आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे तो आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे और आपके बहुत ही माइन्यूट माइन्यूट से जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी कवर अप हो जाते हैं। हम फोकस कर रहे हैं इसके यूनिट क्रमांक 12 पे, जिसका नाम है introduction to graphs, और हम उसमें पढ़ने वाले हैं आज fill in the blanks and true false and आगे के सब्जेक्टिव क्वेश्चंस। इसके पहले, मतलब इस सेशन के पहले जो सेशन हुआ था उसमें हमने कॉन्सेप्ट रिव्यू किया है, हमने एग्जांपल्स को सॉल्व किया है और हमने साथ ही साथ एमसीक्यूज को भी सॉल्व किया है। यदि आपने इन वो वाला सेशन नहीं देखा है तो प्लीज उसे जाके देख लीजिए, ताकि आपका एक फ्लो बन जाएगा और आपको चीजें आसानी से समझ आएंगी। चलिए शुरू करते हैं हम आज का सेशन। कहां से शुरू होगा एक बार फिर से बता दूं कि हम शुरू करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 से। क्वेश्चन नंबर 10 तक हम कहां सॉल्व कर चुके हैं पिछले सेशन में एमसीक्यूज के रूप में। ठीक है, चलिए क्या निर्देश है हमारे लिए क्वेश्चन नंबर 11 से 25 में देख लेते हैं एक बार। तो भाई हमारे लिए बोला है कि फिल इन द ब्लैंक्स करना है, मतलब रिक्त स्थान भरना है और सेंटेंस को सही सेंस देना है। ठीक है, चलो पहला question number 11, dash displays data that continuously changes over periods of time. ये जो वर्ड है ओवर पीरियड्स ऑफ टाइम, ये एक पर्टिकुलर टाइप के ग्राफ के साथ हमेशा लिखा हुआ मिलता है। क्या है ये ग्राफ? ये ऐसा ग्राफ है जो कि आपको <clears throat> जो कि आपका डेटा है, आपकी जो जानकारी है उसको समय के साथ बदलते हुए दिखाता है। कुछ एग्जाम्पल्स, जैसे कि हमारा भाई अगर ठंड का मौसम चलता है तो न्यूज़पेपर में आता है कि भाई कल दस दिन पारा इतना था, उसके पहले इतना था, उसके पहले इतना, उसके पहले इतना, इस तरीके से चलते रहता है। या फिर अगर आप न्यूज़पेपर में देखते हैं तो सेंसेक्स के बारे में बताते हैं कि भाई मार्केट उछाल पे है कि गिरावट पे है, तो कुछ इस तरीके से डिजाइन बनी होती है। तो ये किस टाइप का ग्राफ होता है? ये होता है लाइन ग्राफ। क्या होता है? Line graph.
जो हमें यह बताता है कि समय के साथ साथ आपका जो डेटा है वो कैसे चेंज हो रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, स्टेबल है, किस तरीके से वो मूव कर रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देख लेते हैं हम लोग अब क्या बोल रहा है। <clears throat> The relation between independent and dependent variable, ठीक है, इज शोन थ्रू अ, किस तरीके से आप डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल के बीच <clears throat> कनेक्शन दिखा सकते हैं, क्या यूज करके। सर हम लोग जो हम बनाते हैं यहाँ पे वो बनाते हैं ग्राफ, और ग्राफ में यही होता है, एक चीज इंडिपेंडेंट है दूसरी डिपेंडेंट है। जैसे for example side of a square is independent, पर उसका perimeter is dependent on the side, कि पेरीमीटर कितना होगा वो डिपेंड करेगा साइड कितनी है। जैसे अमाउंट और उस पर मिलने वाला इंटरेस्ट, कितना इंटरेस्ट मिलेगा वो डिपेंड किस पे करता है, अमाउंट पे, कितना अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया है। तो इस तरीके के जितने भी रिलेशन होते हैं हम किसके थ्रू दिखाते हैं, हम ग्राफ के थ्रू दिखाते हैं। Can be shown through a graph हो जाएगा आपका जवाब। <clears throat> अब सर ग्राफ में कौन सा, अब देखो वो लीनियर होगा कि लाइन ग्राफ होगा वो तो डिपेंड करेगा सिचुएशन पे, तो अभी कुछ भी लिख पाना एक हो सकता है कि हम इनकम्प्लीट आंसर दें, इसलिए केवल ग्राफ लिख के आप जस्टिफाई कर देंगे कि भाई कोई सा भी ग्राफ हो लेकिन ग्राफ के मदद से हम बता सकते हैं। चलिए यहां पे हो गया स्क्रीन क्लियर। अब हम मूव करेंगे सवाल नंबर 13 की ओर। We need dash coordinates to for representing a point on the graph sheet. Graph sheet पे कोई भी पॉइंट रिप्रेजेंट करने के लिए आपको क्या चाहिए होगा? सर पेंसिल, पेन, पेपर, अरे गणित के हिसाब से बताओ भाई, सामान के हिसाब से नहीं। सर हमें चाहिए होंगे डैश कोऑर्डिनेट्स। कितने कोऑर्डिनेट चाहिए होंगे? सर हमें x और y दोनों कोऑर्डिनेट चाहिए होते हैं, इसलिए हर पॉइंट का जब हम लिखते हैं कोऑर्डिनेट्स तो दोनों लिखते हैं वैल्यूज, x भी और y भी। तो क्या चाहिए होगा आपको? चाहिए होगा पेयर ऑफ कोऑर्डिनेट्स, ठीक है। या फिर आप अगर इसको और सिंपल टर्म्स में लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं कि both x and y coordinate, x and y coordinates दोनों ही चाहिए होंगे जब आपको कोई भी पॉइंट ग्राफ पेपर पे प्लॉट करना है तो। उदाहरण के तौर पे ये आपका y हो गया, ये x हो गया। अगर आप केवल x की वैल्यू बोल देंगे कि 4, तो भाई 4 कहां पे? 4 तो यहां पे भी है, यहां पे भी, यहां पे भी, यहां पे भी है, यहां भी है, यहां भी है 4। पर जब आप बोलते हैं 4 कॉमा 2 तो आपको समझ में आता है अच्छा 4 कॉमा 2 मतलब यहां कहीं बोला जा रहा है, ठीक है। तो दोनों वैल्यूज पता होना जरूरी है, वरना आप इनकम्प्लीट जानकारी देंगे और व्यक्ति कंफ्यूज हो सकता है। और जो हमारा पूरा कोशिश रहता है कि यूनिफॉर्मिटी आ जाए, मतलब एक जैसा ही सब लोग चीजें करें, वो फिर नहीं हो पाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 क्या बोल रहा है आपसे कि a point in which the x coordinate is 0, ठीक है, आपका एक्स कोऑर्डिनेट शून्य है और y coordinate नॉन ज़ीरो है, ठीक है। X coordinate ज़ीरो का क्या मतलब है कि भाई x की नहीं चलने वाली, तो x coordinate zero, y coordinate non zero मतलब ज़ीरो नहीं है, तो y के ज़ीरो के अलावा कोई भी वैल्यू ले लो, मे बी दो ले लो या चार ले लो, पाँच ले लो, सात ले लो, कुछ भी ले लो, बस कोई एक वैल्यू ले लो एग्जाम्पल के तौर पे। Will lie on dash, ये कहां पे लाई करेगा सर? अगर x की वैल्यू ज़ीरो है तो मतलब x के पास कुछ भी पावर नहीं है, वो x की तरफ आगे ही नहीं बढ़ेगा, केवल y की तरफ ऊपर या नीचे शिफ्ट होगा। तो वो कहां लाई करेगा? मान लो अगर y की वैल्यू टू ली हमने तो जीरो कॉमा टू यहां कहीं लाई करेगा, जीरो कॉमा फोर यहां कहीं, जीरो कॉमा फाइव यहां कहीं, जीरो कॉमा सेवन यहां कहीं लाई करेगा। तो ये सारे पॉइंट्स किस पे लाई कर रहे हैं सर? ये सारे पॉइंट्स लाई कर रहे हैं y axis पे। और आप क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हैं कि y axis पे x की वैल्यू क्या होती है। सर y axis पे x की कुछ भी वैल्यू नहीं चलती, उसकी कोई भी ताकत नहीं होती, तो वो शून्य के बराबर होता है, ठीक है। चलिए अब सवाल नंबर पंद्रह, the horizontal and vertical line in a graph are called dash and dash, ठीक है। हॉरिजॉन्टल लाइन और वर्टिकल लाइन को कहा क्या जाता है सर? हॉरिजॉन्टल लाइन को कहा जाता है एक्स एक्सिस और वर्टिकल लाइन को क्या कहा जाता है सर? वाई एक्सिस कहा जाता है, ठीक है। इसको आपको हमेशा याद रखना है, हॉरिजॉन्टल लाइन को एक्स एक्सिस, वर्टिकल लाइन को वाई एक्सिस कहा जाएगा हमेशा। चलिए यहां पे हम करेंगे स्क्रीन क्लियर और मूव करेंगे सवाल नंबर 16 की तरफ। The process of fixing a point with the help of coordinates is known as dash of the point, ठीक है। जब भी आप किसी पॉइंट को फिक्स करते हैं कोऑर्डिनेट्स पे तो आप क्या करते हैं, उस पूरे प्रोसेस को क्या कहा जाता है? सर हम ये करते हैं कि हम उन पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स को लेते हैं, ग्राफ पेपर पे उसकी सिचुएशन या लोकेशन आइडेंटिफाई करके उसे मार्क कर देते हैं। जिसे गणित की भाषा में कहा जाता है, पी से एक शब्द होता है जिसका नाम होता है प्लॉटिंग। क्या होता है? प्लॉटिंग। मतलब क्या होगा, आप उस पॉइंट को प्लेस कर रहे हैं, प्लॉट कर रहे हैं कि भाई साहब आपकी ये जगह है, आप कृपया यहां पे रहें, यहां से न हिले, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अगला सवाल सत्रह नंबर क्या बोल रहा है आपसे, distance of any point from the y axis is called dash coordinate. अब देखो यहां पे इंसान क्या सोचता है, वाई एक्सिस तो वाई कोऑर्डिनेट होगा, पर अगर आप थोड़ा सोचे तो मान लीजिए ये आपका ग्राफ पेपर है, ये आपका पॉइंट है, distance from the y axis, तो ये वाला डिस्टेंस होगा वाई एक्सिस से, ठीक है। अब इस डिस्टेंस को मेजर करने के लिए आपको किसकी मदद लेनी पड़ेगी, तो सर ये डिस्टेंस जो ऊपर हवा में है इसको कंपेयर किया जाएगा एक्स एक्सिस से, तो यहाँ पे जो भी वैल्यू आएगी वही आपका y axis से डिस्टेंस होगा। पर वो बेसिकली वैल्यू होती क्या है सर? वो होती है आपका x coordinate. क्या होती है? X coordinate. क्या आपको ये समझ में आया? तो distance from of any point from y axis is called x coordinate. अगर कोई पूछेगा distance of any point from x axis is called y coordinate, क्योंकि देखो फिर अगर आपको x axis से डिस्टेंस पता लगाना है तो आपको ये दूरी पता करनी पड़ेगी, और ये दूरी पता करने में कौन हेल्प करेगा भाई? Y axis help करेगा। ठीक है, तो distance from y axis is x coordinate, distance from x axis is y coordinate. Simple logic है, आपको केवल डायग्राम देख के समझना है कि कहां पे क्या डिस्टेंस मेजर हो रहा है। अगर आप वो समझ जाएंगे फिर तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, जहां आप मगअप करने का प्रयास करेंगे वहां आप गलती कर सकते हैं। मगअप मत कीजिए, इसी चीज को डायग्राम ड्रॉ करके देखिए, खुद ही इवैल्यूएट कीजिए, आपको आपका जवाब मिल जाएगा आसानी से। ठीक है, बाकी तो आप लोग काफी समझदार हैं टू बी ऑनेस्ट। चलिए सवाल नंबर 18 क्या बोल रहा है? All points with y coordinate as zero. Y coordinate zero मतलब y की कुछ भी वैल्यू नहीं है, y equal to zero. और अब बचा क्या दूसरा होता है x, तो x का वन टू थ्री फोर सेवन eight कुछ भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आप जरा सोचिए y की वैल्यू जीरो है, y के पास कुछ भी ताकत नहीं है, तो यहाँ पे जो x है उसी के पास सब कुछ रहेगा। किस पे मतलब रहेगा आपका? X axis पे, क्योंकि भाई y की ताकत जीरो है तो भाई किसका राज चलेगा? केवल x axis का राज चलेगा। तो आप क्या लिखोगे? X axis पे सारे पॉइंट्स लाई करेंगे। उदाहरण के तौर पे एक शून्य, दो शून्य, तीन शून्य, आठ शून्य, दस शून्य, पंद्रह शून्य, कुछ भी ले लीजिए, x की वैल्यू कोई भी ले लीजिए, y की वैल्यू जीरो रहेगी। तो मतलब y के पास कुछ भी वैल्यू नहीं है, कुछ भी पावर नहीं है, तो किसके पास रहेगा सारी पावर? X के पास। तो पॉइंट कहां जाएगा? X axis के ऊपर। अगले चार सवाल, सवाल नंबर 19 क्या बोल रहा है आपसे कि from the point five comma two the distance from x axis is dash unit. ठीक है, चलिए पॉइंट फाइव कॉमा टू के लिए आपको बताना है एक्स एक्सिस से डिस्टेंस। देखो यूं तो यहां पे मैं आपको इजीली बता सकता हूं कि आंसर क्या होगा थ्रू मगअप वाला सिस्टम कि एक्स एक्सिस से डिस्टेंस मतलब क्या होता है। ठीक है, लेकिन हम क्या करेंगे, हम ग्राफ ड्रॉ करके पॉइंट को मार्क करके थोड़ा सा आज एक अच्छे वे में सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। चलिए पांच कॉमा दो मतलब कहां लाई करेगा पॉइंट, यहां कहीं लाई करेगा मान लीजिए। अब आपसे पूछ रहा है distance from the x axis, x axis से दूरी आपको बतानी है, कैसे फाइंड करोगे सर? क्योंकि हम एक्स एक्सिस से दूरी बता रहे हैं तो हमें वहां पे y help करेगा, और ये दूरी कितनी होगी सर? पॉइंट के वैल्यूज है पांच कॉमा दो, अर्थात ये पॉइंट है पांच और ये पॉइंट है दो, तो दूरी कितनी होगी एक्स एक्सिस से, जितनी है ये वाली वैल्यू that is टू यूनिट्स। तो distance from x axis is y coordinate हमेशा, ये आपको अगर याद रखना है तो कि डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस तो हो जाएगा वाई कोऑर्डिनेट। ये उल्टा होता है डिस्टेंस में, ठीक है। नॉर्मली एक्स कोऑर्डिनेट क्या बताता है, एक्स के बारे में बताता है, पर जब आप डिस्टेंस की बात करेंगे तो उल्टा हो जाता है। Distance from x axis is told by the y coordinate, ठीक है। चलिए और हम देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछ रहा है हमसे। भाई अगला सवाल है सवाल नंबर 20 जो बोल रहा है the x coordinate of any point lying on the y axis, ठीक है। वाई एक्सिस पे लाई कर रहे हो मतलब क्या है कि आप वाई एक्सिस पे रहते हो, वाई एक्सिस पे रह रहे हो तो मतलब किसका राज चलेगा, वाई का राज चलेगा, मतलब एक्स की कुछ भी वैल्यू नहीं होगी। और कुछ भी वैल्यू नहीं होगी को मैथमेटिकल टर्म्स में कैसे लिखा जाता है सर, एक ऐसे शून्य का आकार बनाया जाता है। तो भाई जब आप वाई एक्सिस पे हैं तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा सर, एक्स कोऑर्डिनेट कुछ भी नहीं होगा क्योंकि आप वाई एक्सिस पे रह रहे हैं, मतलब वाई की गली में रह रहे हैं, तो वाई की गली में वाई का ही राज चलेगा, एक्स हो जाएगा शून्य। क्या आपको ये समझ में आया? जी सर। चलिए यहाँ पे बहुत ही अच्छा आपका उत्तर। अगला प्रश्न देख लेते हैं। The y coordinate of the point two comma four is, coordinate हमेशा फिक्स होते हैं, पहला वाला एक्स दूसरा वाला वाई। आपसे पूछ रहा है वाई कोऑर्डिनेट तो आपका जवाब होना चाहिए चार, ठीक है। In the point four comma seven, four denotes the, four किसकी वैल्यू बता रहा है, एक्स की वैल्यू बता रहा है। फोर डिनोट्स द, आप लिख सकते हैं एक्स कोऑर्डिनेट, या फिर आपको इसका नाम भी सिखाया गया है जो कि होता है एब्सिसा, तो आप वो भी लिख सकते हैं जो भी आपको ठीक लगे। एब्सिसा ठीक लग रहा है एब्सिसा लिखिए, एक्स कोऑर्डिनेट ठीक लग रहा है एक्स कोऑर्डिनेट लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों आते हैं दोनों लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन क्लियर। सवाल नंबर 22 हो गया समाप्त। 23 से 25 का सेट है अब हमारे पास। चलिए देखते हैं सवाल नंबर 23 क्या बोल रहा है कि a point has 5 as its x coordinate, ठीक है, तो एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू है 5, वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू है 4, then the coordinates of the point are given by. चलिए क्या होता है नियम सर, नियम कहता है कि कंफ्यूजन ना हो इसलिए हमेशा पहले x की वैल्यू that is 5, फिर y की वैल्यू that is 4, तो 5, 4 होना चाहिए पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट, हमेशा x पहले y बाद में, ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो। चलिए 24 में क्या बोल रहा है, if the coordinates of a point the second number denotes the, ठीक है, कोऑर्डिनेट्स में जो सेकंड नंबर होता है, उदाहरण के तौर पे 5, 2 या यहां पे लिखा है मान लीजिए 3, 4, सेकंड नंबर मतलब ये वाला, ये क्या डिनोट करता है सर, ये डिनोट करता है y की वैल्यू, जिसको आप कहते हैं y coordinate. क्या कहते हैं, y coordinate, या फिर उसका अल्टरनेट क्या नाम है सर, उसको कुछ लोग ऑर्डिनेट भी बोलते हैं।
अगर आपको दोनों याद हैं बहुत बढ़िया, दोनों लिखिए, एक याद है एक लिखिए, ठीक है, आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर आप वाई कोऑर्डिनेट लिख रहे हैं तो भी चलेगा, ऑर्डिनेट लिख रहे हैं तो भी चलेगा, बट लेकिन गलत स्पेलिंग मत लिख देना बस, ठीक है। चलो 25, the point where the two axis intersect is called the, जहां पे दो एक्सिस इंटरसेक्ट करती है वहां पे क्या होता है सर, वहां पे सारी वैल्यू शून्य होती है और शून्य से ही दिखने वाला एक लेटर होता है जिसका नाम होता है ओ, उसी से इसका नाम रखा गया है ओरिजिन, ठीक है। ओरिजिनेट होना या फिर ओरिजिन होने का मतलब है जहां से सारी चीजें शुरू हो रही है, तो यहां से भी जीरो जीरो से सारी चीजें शुरू होती हैं, इधर एक्स के लिए उधर वाई के लिए, तो वो जो सेंटर पॉइंट होता है जहां से पूरा मामला शुरू हो रहा है उसे आप कहते हैं हमेशा ओरिजिन, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन क्लियर। यहाँ पे हमारे पास अब आ गए हैं सवाल नंबर 26 से लेकर 34 तक ट्रू और फॉल्स का सिलसिला। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं हम लोग क्या इनका जवाब दे पाएंगे। क्या करना है आपको, सिर्फ ट्रू या फॉल्स से स्टेटमेंट यही बताना है। सवाल नंबर छत्तीस, छब्बीस sorry, for fixing a point on the graph sheet we need two coordinates. जी हाँ बिल्कुल, दोनों कोऑर्डिनेट में से यदि एक भी मिसिंग होगा तो फिर हम एग्जैक्ट चीज नहीं बता पाएंगे। दोनों कोऑर्डिनेट होना जरूरी है, अगर दोनों में से एक भी कोऑर्डिनेट गायब होगा तो फिर हमें दिक्कत हो जाएगी, और तीन कोऑर्डिनेट तो होते नहीं। तो स्टेटमेंट क्या होना चाहिए सर, स्टेटमेंट होना चाहिए T R U E true. चलिए बहुत बढ़िया। अगला, a line graph can also be a whole unbroken line. Line graph can also be a whole unbroken line. जी हाँ बिल्कुल, एक अनब्रोकन लाइन मतलब बिल्कुल सीधी जाती हुई लाइन ग्राफ वैसा भी हो सकता है। देखो लिखा है कैन ऑल्सो बी, ठीक है। तो क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है, क्या इनका कुछ नाम है, क्या हम इनको लीनियर ग्राफ भी कहते हैं, ये आप थोड़ा सा होमवर्क करके बताइएगा। पर मेरे हिसाब से तो अभी के लिए स्टेटमेंट ट्रू है कि भाई लाइन ग्राफ में होल अनब्रोकन लाइन भी हो सकती है और उन्हीं को शायद हम लीनियर ग्राफ भी कहते हैं। चलिए, the distance of any point from x axis is called x coordinate. Distance of any point from x axis, एक बार हम इसको देख लेते हैं। मान लीजिए ये पॉइंट है, इसका हमें निकालना है एक्स एक्सिस से डिस्टेंस, एक्स एक्सिस से दूरी बतानी है। तो आप कैसे बताएंगे सर, अगर एक्स कोऑर्डिनेट बताएंगे तो वो तो ये वाली वैल्यू बताएगा, मतलब ये वाली वैल्यू, पर हमें तो ये वाली वैल्यू चाहिए जो कि होती है हमारा सामने खड़ा हुआ वाई कोऑर्डिनेट, मतलब वाई की वैल्यू। तो स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, जी हाँ बिल्कुल F A L C E गलत हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो हमने सवाल नंबर 28 तक यहां पे समाप्त कर दिया है। सवाल नंबर 29 से लेकर 31 का सेट देखते क्या बोलते हैं। The distance of point three comma five from Y axis, ठीक है, वाई एक्सिस से डिस्टेंस पूछ रहा है, मतलब क्या बोल रहा है वो कि सर वाई एक्सिस से दूरी बताइए। तो मान लीजिए ये आपका यहाँ पे कार्टेशियन सिस्टम है, यहाँ पे आपने पॉइंट्स मार्क करने हैं, तो 1 2 3, मान लीजिए यहाँ कहीं मार्क किया आपने, ठीक है। अब आपसे बोल रहा है ये है तीन कॉमा पांच, जिसका मतलब ये वैल्यू हो गई 5 और ये वैल्यू हो गई तीन, तभी तो हुआ ना तीन कॉमा पांच। भाई एक्स पे चले आप तीन, वाई पे चले आप पांच, ठीक है, तो तीन कॉमा पांच। चलिए ये बात ठीक है। अब बोल रहा है वाई एक्सिस से दूरी बतानी है, तो भाई वाई एक्सिस ये रही, उससे दूरी बतानी है, मतलब ये वैल्यू जो कि होनी चाहिए तीन, पर इनके हिसाब से आ रही है फॉल्स, तो ये हो जाएगा गलत, मतलब फॉल्स। ठीक है, क्या आपको ये समझ में आया? यस सर, कहीं कोई दिक्कत मन में नहीं सर, ये स्टेटमेंट हो गया फॉल्स। अगला देख लेते हैं, the ordinate of a point is its distance from X from Y axis. ठीक है, ऑर्डिनेट क्या होता है सर? ऑर्डिनेट होता है वाई कोऑर्डिनेट का नाम, ऑर्डिनेट होता है वाई कोऑर्डिनेट का घर का नाम बेसिकली। ठीक है, तो वाई कोऑर्डिनेट का नाम क्या होता है? ऑर्डिनेट। और वाई कोऑर्डिनेट होता है वाई एक्सिस से डिस्टेंस, ऐसा ये स्टेटमेंट बोल रहा है। हमने अभी चेक किया क्या होता है सर, वाई एक्सिस से जो डिस्टेंस होता है वो तो एक्स बताता है कि भाई वाई से कितनी दूरी है। ठीक है, जो एक्स होता है वही बताता है कि वाई से कितनी दूरी है। मान लीजिए ये पॉइंट है तो इसकी वाई से जब आपको दूरी पता करनी है तो ये वाला डिस्टेंस पता करना होगा, जो कि आप पता लगा सकते हैं एक्स एक्सिस से। तो मतलब क्या होना चाहिए यहाँ पे उत्तर में, असल में होना चाहिए एक्स एक्सिस, ठीक है, पर इन्होंने लिखा है वाई एक्सिस, तो स्टेटमेंट हो जाएगा फॉल्स। ठीक है, चलिए सवाल नंबर इकतीस, the in the point two comma three, three denotes y coordinate. चलिए थ्री मतलब कौन सी वाली वैल्यू है, दूसरी वाली जो कि दिखाती है वाई कोऑर्डिनेट या फिर ऑर्डिनेट, जो कि यहां पे ठीक लिखा है, तो स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही या फिर ट्रू। ठीक है, स में अ की मात्रा, ह में ई की मात्रा, सही या फिर ट्रू। चलो स्क्रीन यहाँ पे हो जाएगी क्लियर, थोड़ा सा हिंदी का पार्ट भी पढ़ लिया हमने। सवाल नंबर बत्तीस, the coordinates of the origin are zero comma zero. Origin मतलब जहां से सब कुछ स्टार्ट होता है, जीरो कॉमा जीरो मतलब कुछ भी स्टार्ट नहीं हुआ है, सब कुछ स्टार्ट करना है, दोनों सेम ही मीनिंग कैरी कर रहे हैं, तो स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। चलिए, the points three comma five and five comma three represent the same point. अब ये तो बहुत बड़ा डाउट होता है <clears throat> कि सर क्या इससे फर्क पड़ता है कि पहले थ्री लिख रहे हैं कि पहले फाइव लिख रहे हैं? बिल्कुल फर्क पड़ता है भाई। देखो, क्योंकि हमें ये कंफ्यूजन नहीं चाहिए कि मैं बोल रहा हूं थ्री कॉमा फाइव, आप बोल रहे हैं फाइव कॉमा थ्री। मान लो एक क्लास में राजा राम नाम का एक व्यक्ति है, तो भाई उसका नाम राजा है कि राम है, तो भाई हमने फिक्स कर दिया कि पहले नाम बोला जाएगा, बाद में सरनेम बोला जाएगा, ताकि कंफ्यूजन ना हो। ठीक वैसे यहाँ पे भी पहले एक्स कोऑर्डिनेट फिर वाई कोऑर्डिनेट, और अगर उसके हिसाब से जब आप इन पॉइंट्स को प्लॉट करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है वो अलग-अलग पॉइंट आएंगे, सेम पॉइंट नहीं आएंगे, क्योंकि यहाँ पे हर कोऑर्डिनेट हर पॉइंट एक यूनिक वैल्यू बताता है जो कि कहीं और नहीं मिल सकती। क्या आपको ये समझ में आया? Yes sir. The y coordinate of any point lying on x axis will be zero. अगर कोई पॉइंट एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है, मतलब एक्स एक्सिस पे रह रहा है, तो वहां पे किसकी वैल्यू होगी, किसकी ताकत होगी, किसकी पावर होगी, एक्स की पावर होगी, एक्स की ही वैल्यूज होंगी। सामने वाली जो पार्टी है जिसको हम वाई कहते हैं उसकी कुछ भी नहीं चलेगी। और गणित में कुछ भी नहीं के लिए कौन सा नंबर है, कौन सी संख्या है, जीरो है, शून्य है। और यहाँ पे वही लिखा है कि भैया on x axis y coordinate is zero, तो यहाँ पे भी एक्स एक्सिस पे y coordinate is zero, तो हमने स्टेटमेंट को यहाँ पे ट्रू लिख के खत्म कर दिया है। चलिए यहाँ पे हम कर सकते हैं स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे हम अगले पार्ट की तरफ। सवाल नंबर 35 में क्या बोला गया हमसे, हमें यहाँ पे मैच द फॉलोइंग करना है, भाई मैच करना है चीजों को, कौन सा क्या होगा उसके हिसाब से हम इसको आगे सॉल्व करेंगे। चलिए सबसे पहला मैच द कोऑर्डिनेट 0, 5, ठीक है। अब 0, 5 के लिए कौन सा वाला बेस्ट होगा, देखो सबसे पहले तो एक जो मुझे दिख रहा है यहाँ पे कि 0, 0 और कोऑर्डिनेट्स ऑफ ओरिजिन, ये तो पक्का है, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, ये है आपके पांचवे वाले मैच द फॉलोइंग का आंसर। कौन सा वाला, कि कोऑर्डिनेट्स ऑफ ओरिजिन क्या होंगे, 0, 0। चलिए <clears throat> अब यहां पे देखो y coordinate is 2 and x coordinate is 1, ठीक है। तो y coordinate 2 and x coordinate is 1, ऐसा कुछ है क्या यहाँ पे? सर यहाँ पे फिलहाल तो नहीं दिख रहा है। चलिए ओनली आगे देखते हैं, ओनली y coordinate is 0, ऐसा कौन सा है जिसका y coordinate 0 होगा, क्या होगा, y coordinate 0। Sir y coordinate 0 तो इसका दिख रहा है मुझे, पांच कॉमा जीरो मतलब क्या होगा, x की वैल्यू 5, y की वैल्यू 0, तो y कोऑर्डिनेट 0 वाला कौन सा है सर, ये वाला है सिक्स्थ, ठीक है। चलिए the distance from x axis is 5, ये हमारा तीसरा वाला है, मतलब चौथा वाला, इसको हम देख लेते हैं। एक्स एक्सिस से डिस्टेंस है 5, मतलब एक्स एक्सिस से दूरी है 5 की, मतलब अगर आप इसको डायग्रामेटिकली देखें तो x से 5 की दूरी मतलब क्या चाहिए आपको सर, मतलब हमें चाहिए y की जो वैल्यू है, y एक्सिस पे जो वैल्यू है, y कोऑर्डिनेट है, वो कितना चाहिए, वो 5 चाहिए। तो ऐसा पॉइंट ढूंढो जिसका y कोऑर्डिनेट 5 होना चाहिए। सर सब में केवल यही है पहला वाला जिसका y कोऑर्डिनेट है 5, तो इसको हम करेंगे 1 के लिए रिजर्व, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, y coordinate is double the x coordinate, मतलब जो भी x की वैल्यू है उसका डबल है y। अब हम सबको चेक कर लेते हैं, क्या शून्य का डबल है 5? नहीं सर। क्या 2 का डबल है 3? नहीं सर। क्या 4 का डबल है 8? Yes sir. इस केस में, इस केस में जो भी x की वैल्यू है उसका डबल है <clears throat> y की वैल्यू, फोर का डबल हो जाएगा एट, तो यहाँ पे आपका जवाब होना चाहिए थर्ड वाला थ्री। चलिए अगला देखते हैं। The distance from y axis is two, y axis से दूरी कितनी है, दो की है, मतलब y axis से दूरी दो की है, मतलब अगर आप डायग्रामेटिकली देखें, इमेज के हिसाब से देखें तो आपको यह समझ में आएगा कि y axis से दो की दूरी मतलब किसकी वैल्यू बताना चाह रहा है वो आपको, सर वो आपको बताना चाह रहा है x की वैल्यू कितनी होगी, x की वैल्यू, x की वैल्यू टू, तो ऐसा ऑप्शन ढूंढो जिसकी x की वैल्यू टू हो, ये मिल गई हमें, तो मतलब ये क्या होगा, ये सेकंड वाला होगा। अब सबसे पहला देखते हैं जो कि थोड़ा सा ट्रिकी था, वो क्या बोल रहा है आपसे कि y coordinate is two into x coordinate plus one, जो भी y की वैल्यू है उसका डबल करके प्लस वन करना है। तो ऐसा हम कब कर, कर सकते हैं, कौन से वाले ऑप्शन में? सर यूँ देखा जाए तो चौथा वाला ही बाकी है, पर एक बार चेक भी कर लेते हैं। चलिए x coordinate है थ्री, <clears throat> आपने डबल किया सिक्स, प्लस वन किया सेवन, तो मतलब ये जो आपका थ्री कॉमा सेवन है ये इस पे फिट बैठ रहा है कि y coordinate x coordinate का डबल करने के बाद प्लस वन करने पे मिल रहा है। तो x की वैल्यू थ्री, डबल किया आपने सिक्स, प्लस वन किया आपने सेवन और वही y coordinate है। तो इस तरीके से आप आसानी से इनको मैच करके यहाँ पे आगे बढ़ सकते हैं। चलिए सवाल नंबर थर्टी सिक्स, फिर से मैच द कॉलम आ गया है। कुछ पॉइंट्स दिए हैं, कुछ जानकारी दी है, आपने जानकारी को यूज करना है और फिर पॉइंट से मैच करना है। सबसे पहला पॉइंट, ठीक है, देखो अब यहाँ पे इनको आप कुछ ज्यादा जज नहीं कर सकते, ये सारे पॉइंट्स कोऑर्डिनेट ही हैं। आप जज किसको कर सकते हैं, इस तरफ वालों को, और उसके हिसाब से फिर मैच करें तो आपको ज्यादा आसान होगा। The ordinate is double the abscissa. Abscissa होता है एक्स की वैल्यू और ऑर्डिनेट होता है वाई की वैल्यू। तो आपने ऐसा पॉइंट ढूंढना है जहाँ पे ऑर्डिनेट मतलब y की वैल्यू x का डबल हो, y की वैल्यू x का डबल जीरो, y की वैल्यू x का डबल यहाँ पे तो नहीं है, ठीक है, पहले वाले में, दूसरे वाले में दोनों बराबर है, तीसरे वाले में y की वैल्यू जो कि एट है वो क्या x का डबल है, x की वैल्यू है फोर, तो डबल है, बिल्कुल है, क्योंकि भाई फोर का डबल होता है एट, तो यहाँ पे आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, कि y की वैल्यू या फिर ऑर्डिनेट एब्सिसा का डबल है, ठीक है। The ordinate is zero, ordinate का मतलब होता है y की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू जीरो वाला कौन सा ऑप्शन है सर, ये दिख रहा है यहाँ पे पहला ही ऑप्शन सेवन कॉमा जीरो, तो उसको हम यहाँ पे मार्क कर सकते हैं, ठीक है। तीसरा वाला ordinate is equal to abscissa, फिर से ऑर्डिनेट होता है y की वैल्यू, एब्सिसा होता है x की वैल्यू, तो ऐसा पॉइंट ढूंढना है जहाँ x और y बराबर हो, ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है। ऑप्शन बी देखिए, x की वैल्यू भी 11 मतलब एब्सिसा भी 11, ऑर्डिनेट भी 11, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पे, ये है भाई बी वाला ऑप्शन।
चलिए अगला, the abscissa is double the ordinate, मतलब जो भी ऑर्डिनेट की वैल्यू है, जो भी y की वैल्यू है उसका डबल है x। तो यहाँ पे y की वैल्यूज को चेक करो, देखा जाए तो a b c तो निपट गए, उन तीनों का मैच द कॉलम मिल गया, बचे बाकी तीन। तो टू का डबल करने पे क्या सिक्स मिलेगा? नहीं सर। नाइन का डबल करने पे क्या शून्य मिलेगा? नहीं सर। थ्री का डबल करने पे सिक्स मिलेगा? यस सर। तो ये कौन सा है? एफ वाला पॉइंट है जहां पे y की वैल्यू x का डबल है या फिर एब्सिसा ऑर्डिनेट का डबल है। चलिए अगला देखते हैं, the abscissa triple the ordinate, मतलब फिर से x की वैल्यू जो है वो y की वैल्यू का ट्रिपल है। और यहीं पे आप अगर चेक करेंगे तो टू इंटू थ्री मतलब ऑर्डिनेट इंटू थ्री मतलब y कोऑर्डिनेट इंटू थ्री करने पे आपको मिलना है सिक्स, जो कि है आपका x कोऑर्डिनेट या फिर एब्सिसा। तो आप क्या लिखोगे यहाँ पे, आपका जवाब क्या आएगा? डी आएगा। लास्ट वाला एब्सिसा इज जीरो मतलब x कोऑर्डिनेट जीरो, और वैसा वाला एक ही पॉइंट है जो कि यहां पे आपके सामने है, ऑप्शन ई। क्या कह रहा है आपसे ये कि भाई इस केस में ऑर्डिनेट एब्सिसा जो है वो जीरो है, ठीक है, समझ में आया। तो इस क्वेश्चन से आपको बेसिकली ये क्लियर हो गया कि एब्सिसा किसको बोलते हैं और ऑर्डिनेट किसको बोलते हैं, ठीक है। एब्सिसा ए से स्टार्ट होता है मतलब पहली वैल्यू, फर्स्ट वाला मतलब बेसिकली एक्स कोऑर्डिनेट, और ऑर्डिनेट वाई है, वाई कोऑर्डिनेट का नाम वो आपको याद हो ही जाएगा। <clears throat> चलिए यहां पे हो गया सवाल नंबर 37। अब हमें शुरू करना है। From the given graph choose the letters that indicate the location of the points given below. चलिए हमारे पास एक ग्राफ आएगा यहाँ पे, अभी ये आ गया देखिए, और आपको बताना है कि भाई कौन सा पॉइंट किसको हाईलाइट कर रहा है। दो तरीके, या तो इन पॉइंट्स को ढूंढते रहो कौन सा कहां पे है और फिर मार्क करो, या फिर उन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट लिख लो और फिर मैच कर लो, एक ही बात है। जैसे उदाहरण के तौर पे भाई जो पॉइंट ए है इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, तो सर zero comma four, point B के कोऑर्डिनेट्स जीरो कॉमा टू, बी यहां पे हो जाएगा वन कॉमा फाइव, पहले एक्स बाद में वाई, ई हो यहां पे सी हो जाएगा टू कॉमा सिक्स, देखो यहां पे ये रहा पॉइंट सी टू कॉमा सिक्स, ठीक है। एफ हो जाएगा टू कॉमा जीरो, आप ऐसा कर सकते हैं। जी हो जाएगा फोर कॉमा जीरो, एच हो जाएगा फाइव कॉमा वन, आई हो जाएगा सिक्स कॉमा टू, ठीक है, और यहां पे ई हो जाएगा थ्री कॉमा थ्री। ऐसे भी कर सकते हैं आप, और फिर आप आसानी से लिख सकते हैं भाई टू कॉमा जीरो पूछा है तो पॉइंट एफ हो जाएगा, जीरो कॉमा फोर पूछा है तो पॉइंट ए हो जाएगा, ठीक है, फाइव कॉमा वन पूछा है तो एच हो जाएगा, है कि नहीं? यस सर। फिर टू कॉमा सिक्स पूछा है तो टू कॉमा सिक्स हो जाएगा सी, ठीक है, और थ्री कॉमा थ्री मतलब ई, यहाँ पे आपने मैच कर दिया। अच्छा ये सवाल टफ क्यों है? क्योंकि ध्यान से देखो zero comma two, two comma zero, zero comma four, four comma zero, one comma five, five comma one, two comma six, six comma two. तो एग्जैक्ट अपोजिट वैल्यूज आपको काफी जगह पे दी गई है और यदि आप इसको एकदम ध्यान से और बारीकी से मैच नहीं करेंगे तो आप पक्का गलती कर जाएंगे, क्योंकि फाइव कॉमा वन और वन कॉमा फाइव को मार्क करने में इंसान में ज्यादा गलती नहीं होती, बिकॉज आपको क्या लगता है एक वैल्यू वन है एक वैल्यू फाइव है, पर कौन सी वैल्यू फाइव है कौन सी वैल्यू वन है ये बहुत मैटर करता है, ठीक है। खाली एक वैल्यू वन एक फाइव होना काफी नहीं है, एक्स वाली वैल्यू कितनी है वाई वाली वैल्यू कितनी है उस सबसे काफी फर्क पड़ता है। चलिए यहां पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर। इसको सॉल्व करने का एक और तरीका ये कि जैसे आपको बोला टू कॉमा जीरो, तो आप ढूंढो टू कॉमा जीरो कहां मार्क करेगा। अच्छा ये रहा, तो भाई इसका जवाब होगा टू कॉमा जीरो का जवाब क्या होगा, एफ होगा। हमने पहले क्या लिखा था, पहले हमने एफ लिखा था कि ए लिखा था, हाँ एफ ही लिखा था, ठीक है। चलिए अब कोई आपसे पूछेगा जीरो कॉमा फोर, तो आप जीरो कॉमा फोर ढूंढेंगे तो आपको मिलेगा अच्छा ए हो जाएगा जीरो कॉमा फोर, चलिए ठीक है। फाइव कॉमा वन आपसे कोई पूछेगा मार्क करिए, तो आप ग्राफ पेपर की तरफ जाके फाइव कॉमा वन मार्क करने का प्रयास करेंगे। तो फाइव कॉमा वन मतलब एक दो तीन चार पांच ये रहा, और वन मतलब एच, ठीक है, है ना। उसके बाद टू कॉमा सिक्स मार्क करने जाएंगे तो भाई एक्स पे टू वाई पे सिक्स तो पॉइंट सी, और लास्ट में थ्री कॉमा थ्री तो मिडिल में आ रहा है ई, ठीक है। आसान है, यस सर। चलिए स्क्रीन करते हैं फिर से क्लियर। सवाल नंबर सैंतीस यहां होता है समाप्त। सवाल नंबर थर्टी एट क्या बोल रहा है आपसे, find the coordinates of all the letters in the graph given below. यहां पे हमें ग्राफ दिया गया है जिसमें पॉइंट्स हैं A B C D F, इन सब के कोऑर्डिनेट्स आपको बताने हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले पॉइंट ए की चर्चा करेंगे, ठीक है। अब देखो यहां पे किसी भी पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट बताना सबसे आसान होता है यदि आप एकदम सजग होके प्रयास करेंगे तो। जैसे यहां पे आप देखेंगे तो ये कहां से स्टार्ट हो रहा है, एकदम फर्स्ट लाइन से जो कि है जीरो की, ठीक है। तो ये हो जाएगा point zero comma seven point five. आपको कैसे पता, देखो सेवन और एट के बीच में तो सेवन पॉइंट फाइव लिखेंगे ना हम लोग, और इसके कोऑर्डिनेट्स क्या है zero comma seven point five. Point B X पे कहां टच कर रहा है, तो सर एक्स पे फोर पे टच कर रहा है, वाई पे कहां टच कर रहा है तो फाइव पे टच कर रहा है। तो भाई एक्स की वैल्यू फोर, वाई की value five, simple. C point यहां आ रहा है बीच में, तो इसे आप क्या कहेंगे, सेवन पॉइंट फाइव कहेंगे। और इस तरफ से कितना पॉइंट सी, तो यहां इस लाइन पे है जिसको हम कहते हैं टू और थ्री के बीच में, मतलब टू पॉइंट फाइव आप बोल सकते हैं। चलिए पॉइंट डी को देखिए कहां लाई कर रहा है, एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है, तो एक्स एक्सिस पे y की वैल्यू जीरो, तो ये पॉइंट हो जाएगा ग्यारह कॉमा शून्य, ठीक है। चलिए पॉइंट ई, तो यहां हो गया साढ़े चौदह मतलब फोर्टीन एंड हाफ, X की वैल्यू 14.5 और y की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे बीच में इधर कहीं, जो कि हो जाएगी कितनी, 6 और 7 के बीच में, जिसको आप कह सकते हैं 6.5। ठीक है, पॉइंट F है एकदम लास्ट में, तो यहाँ पे हो जाएगा 18 और सामने से यदि हम देखेंगे तो हमें मिलेगा यहाँ पे बीच में 9 और 10 के कुछ इस प्रकार। तो आपका जवाब होना चाहिए कितना सर, ये हो जाएगा 18,19.5। अब आप चाहें तो इन लाइंस को बिना बनाए भी अपने पॉइंट्स मार्क कर सकते हैं, ऐसा कोई नियम नहीं है कि लाइन बनानी है। ओनली थिंग is कि गलती नहीं होनी चाहिए, केवल सटीक आंसर ही दें, वही आपके लिए बेहतर होगा। चाहे लाइन खींच के दें, चाहे स्केल रख के मेजर करें, पर कोशिश करें कि वैल्यू सही मिले, क्योंकि ये ऐसे सवाल है जो कि आपको पूरे में से पूरे नंबर दे जाएंगे, बशर्ते आपने सही से सॉल्व किया है। ठीक है, चलो ये वाला पार्ट तो आसान था, हमने इसको कर दिया सॉल्व। अब हम कर सकते हैं स्क्रीन को क्लियर और मूव कर सकते हैं अगले प्रश्न की ओर। सवाल नंबर 39 क्या बोल रहा है, आपको इन सारे गिवन पॉइंट्स को ग्राफ पेपर पे प्लॉट करना है। ठीक है, कैसे प्लॉट करेंगे, क्या होती है हमारी विधि, क्या होता है हमारा प्रोसेस। सर सबसे पहले हम लेंगे एक हरे रंग का ग्राफ पेपर, बिल्कुल बढ़िया, बहुत बढ़िया। आपके पास किसी और रंग का हो तो वो भी ले सकते हैं बेसिकली, पर जनरल क्या होता है ग्रीन कलर का ही होता है। चलिए उस शीट में, जैसे अगर आप मान लीजिए आपकी ये शीट है, मैं अगर आपको एग्जांपल दूं, ये शीट है आपकी, ठीक है, तो यहां से एक दो लाइन और यहां से एक दो लाइन हमेशा छोड़ना, ताकि आप वहां पे चीजें लिख पाओ और नीटनेस के साथ काम कर पाओ। ठीक है, तो वो जो एक दो डार्क लाइंस हैं उनको छोड़ने के बाद आपको पूरा एरिया मिलेगा अपने काम के लिए, जिसको आप, जिस पर बनाएंगे आपका ग्राफ। ठीक है, तो वो एक लाइन को आपने डार्क कर दिया पेंसिल से, यहां पे लिखा एक्स, यहां पे लिखा वाई, हर एक बॉक्स पे एक एक वैल्यू, और फिर उसके हिसाब से अपने सवाल को अंजाम देंगे। हाँ, एक बार वहां पे वैल्यूज चेक कर लें कि मैक्सिमम वैल्यू कहां तक जा रही है, तो वहीं तक बनाएं, समय वेस्ट ना करें। जैसे यहाँ पे हाईएस्ट वैल्यू जा रही है 5 और यहाँ पे जा रही है 5, तो आप x पे 6 बना दो, y पे 6 बना दो, तो भैया एक मैक्सिमम स्ट्रेच हो जाएगा। ठीक है, अब आपने बनाया तो अगर मैं उसको जूम इन करके बनाऊं तो मान लीजिए ये आपकी दो एक्सिस हैं, ये x है, ये y है, यहाँ पे 0, यहाँ पे था 1 2 3 4 5 6 7 मान लो मैंने बना दिया, यहां बना दिया मैंने 1 2 3 4 5 6, यहाँ पे 6 ही रहने दिया, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब आप जब मार्क करने का स्टार्ट करेंगे तो 5, 4 मतलब x पे 5 y पे 4 आपने बनाना है। ठीक है, x और y लिखना कभी मत भूलना, वो बहुत जरूरी होता है। ओरिजिन आपने ड्रॉ कर दिया, क्योंकि अभी सिर्फ पॉइंट प्लॉट करने इसलिए बिल्कुल सिंपल होगा। जब आप ग्राफ बनाएंगे तो आपको और भी चीजें मेंशन करनी पड़ती हैं। चलिए 5, 4 मतलब x की वैल्यू 5 और y की वैल्यू 4, तो आपने ऐसा पॉइंट ढूंढना है जो x को 5 तक ले जाए और y को 4 तक ले जाए। तो ये रहा वो पॉइंट।
X की वैल्यू फाइव, y की वैल्यू फोर, इसको नाम दे दिया आपने ए फाइव कॉमा फोर। दूसरी वैल्यू टू कॉमा जीरो मतलब x की वैल्यू टू, y की वैल्यू जीरो, वो कहां पे होता है सर? Y की वैल्यू जीरो होती है वहां पे जहां x की मर्जी चलती है, मतलब x axis पे। तो ये हो गया आपका पॉइंट बी जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं टू कॉमा शून्य, ठीक है। पॉइंट सी थ्री कॉमा वन, तो ये रहा point C three comma one, मतलब यहां कहीं लाई करेगा। अगर मैं स्ट्रेट लाइन बनाऊं तो यहां ऐसे कहीं लाई करेगा। आप इनिशियल फेज में जब आप नया नया सीख रहे हैं ग्राफ बनाना तो इस तरीके से लाइन ड्रॉ करके बना सकते हैं। उसके बाद जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप इसके बिना भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए पॉइंट डी है आपका जीरो कॉमा फोर, तो x पे जीरो वाई पे फोर, मतलब यहां लाई करेगा, तो ये हो गया पॉइंट डी जीरो कॉमा फोर, यहां पे है थ्री कॉमा वन और वहां पे b की वैल्यू है टू कॉमा जीरो। चलिए फोर कॉमा फाइव मतलब x की वैल्यू फोर और y की वैल्यू फाइव, तो ये पॉइंट सी था, x की वैल्यू फोर y की वैल्यू फाइव, तो वो यहां कहीं लाई करेगा पॉइंट ई, क्या नाम है इसका फोर कॉमा फाइव। तो कुछ इस तरीके से आपके सारे पॉइंट दिखने चाहिए, उन्हें नाम दें, यदि स्पेस है तो उनके कोऑर्डिनेट्स भी वहां ब्रैकेट में लिख दें। ऐसे लाइंस ड्रॉ करना हर बार कंपलसरी नहीं है, पर यदि आपके पास समय है और आपको लग रहा है कि आप गलत कर सकते हैं तो कृपया लाइन ड्रॉ करके मार्क करें, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। चलिए अगर मैं आपको इसका एक लाइक एक्चुअल चित्र दिखाऊं कैसा दिखेगा, तो कुछ इस प्रकार आपके सारे पॉइंट्स प्लॉट होने के बाद दिखने चाहिए। देखो शून्य से स्टार्ट हो रहा है, दस पे खत्म हो रहा है, ये हो जाएगी एक्स एक्सिस, ये हो जाएगी वाई एक्सिस। इन्होंने टेन टेन का बनाया, ऐसा कोई नियम नहीं कि टेन टेन का बनाना है। अगर आपको दिख रहा है कि आपकी वैल्यू छह तक खत्म हो रही है और आपको मेहनत बचानी है तो आप छह छह या सात सात का भी बना सकते हैं। उसके बाद पॉइंट्स को आपने प्लॉट करना है, अगर नाम नहीं दिया है तो नाम दे दें ए बी सी डी ई, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए स्क्रीन क्लियर, अगला प्रश्न देख लेते हैं। सवाल नंबर 40 क्या बोल रहा है, study the following given map. ठीक है, आपको यहाँ पे एक मैप दिया है of a zoo and answer the following question. यहाँ पे जो आंसर दिए उनका जवाब बताना है। Give the location of lions in the zoo. अब देखो लॉयन कहाँ पे है, सो लॉयंस ये रहे। अब इनकी लोकेशन बतानी तो भाई लोकेशन बना बताने के लिए दो चीजें चाहिए होंगी, एक एक्स की वैल्यू रोड एक्स और दूसरा रोड वाई। ठीक है, तो आप क्या बोलेंगे कि भैया देखो लॉयंस जो है वो यहाँ पे है, मतलब कौन सा है ये ए और ये एफ, इन दोनों को मिलाकर अगर मैं बोलूंगा कि सिर्फ रोड एफ पे चले जाओ या फिर रोड वाई पे चले जाओ तो भाई कहाँ जाना है, किस, यहाँ पे एक दो तीन चार पांच पांच टर्न आ रहे हैं, तो कहीं मैं कुछ गलती ना कर दूं इसलिए बोलूंगा कि भाई आप जो रोड लेके जा रहे हैं उसमें कहाँ पे राइट टर्न लेना है, इसलिए दोनों डायरेक्शन जरूरी है। तो आप क्या लिखोगे, लॉयंस कहाँ पे हैं, तो सर वो है ए कॉमा एफ पे, जिसमें ए है कैपिटल एफ है छोटा। ठीक है, अगर आप उल्टा लिखते हैं कि एफ बड़ा है ए छोटा है तो अलग पॉइंट हो जाएगा, कृपया ध्यान रखें। चलिए D comma F and C D represent location of which of the following animals in the zoo. सबसे पहले क्या बोल रहा है, डी और एफ, तो पहले डी को ढूंढो, ये रहा सर डी, ढूंढ लिया आपने। फिर आप एफ को ढूंढोगे तो ये रहा एफ, और ये दोनों कहाँ टकरा रहे हैं, डी और एफ। सर मंकीज के लिए टकरा रहे हैं तो डी कॉमा एफ किसके लिए है, मंकीज के लिए है। बहुत बढ़िया। C comma D, capital C छोटा डी, तो कैपिटल सी तो ये रहा इधर पे, तो ये वाली लाइन हो गई। छोटा डी मतलब ये वाला पॉइंट जो कि है किसके लिए, एलिफेंट्स के लिए है, एलिफेंट्स। तो यहाँ पे हम लिख देंगे एलिफेंट। चलिए ये होगा क्लियर। यस सर, क्या किया आपने, आपने दोनों पॉइंट्स के बारे में बता दिया। Where are the toilets located, अब टॉयलेट यहाँ पे कहां कहां पे है, तो मुझे तो टॉयलेट एक ही जगह पे दिख रहा है जो है आपका यहाँ पे लिखा हुआ ई के पास, तो हम उसको देख लेते हैं। तो ई जो पॉइंट है वो कहाँ पे है सर, वो एकदम रोड पे है, एक वाई वाली रोड पे है, एक्स पे वो जा ही नहीं रहा है, मतलब एक्स की वैल्यू क्या है, जीरो है। तो आप क्या लिखोगे, एक्स की वैल्यू, रोड एक्स पे कुछ भी नहीं जाना है, रोड वाई पे ई तक जाना है, तो आपको टॉयलेट्स मिल जाएंगे, ठीक है। और कहीं है क्या यहाँ पे नहीं, एक ही जगह पे था। Give the location of canteen, canteen की लोकेशन आपने बतानी है, तो भाई कैंटीन ये रहा पॉइंट सी और यहाँ पे भी पॉइंट सी, तो क्या होगी कैंटीन की लोकेशन सर, कैपिटल सी और स्मॉल सी, जो कि ये बताएगा कि भाई कैंटीन कहां पे है, इस जगह पे है। और आपने दोनों कोऑर्डिनेट बता दिए क्योंकि ये बहुत जरूरी है कि कहां तक जाना है और कहां पे राइट या लेफ्ट टर्न लेना है, वरना अगर आप बोल दो कि सिर्फ रोड एक्स पे चले जाओ तो इंसान सीधे सीधे जाते जाएगा, पार्क के पार निकल जाएगा, तो कोई मतलब नहीं है ना। तो इसलिए आपको दोनों कोऑर्डिनेट बताने पड़ेंगे ताकि इंसान आसानी से राइट या लेफ्ट ले सके। चलिए हो गए ये सारे पॉइंट। यस सर आसान थे, जी हाँ सर बिल्कुल। हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल नंबर 41 क्या बोल रहा है आपसे कि write the x coordinate abscissa of each of the given points. इन सारे पॉइंट्स का आपको केवल क्या बताना है, एब्सिसा बताना है। क्या बताना है, केवल एब्सिसा, एक्स कोऑर्डिनेट बताना है। चलिए एब्सिसा या फिर एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है सर, हमेशा पहली वैल्यू होती है एक्स की, दूसरी वैल्यू होती है वाई की। तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट होगा सेवन, एक्स का एक्स कोऑर्डिनेट होगा फाइव, इसका होगा शून्य, ठीक है। ध्यान रखें हमेशा एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है, हमेशा पहली वैल्यू, पहली वैल्यू एक्स कोऑर्डिनेट एब्सिसा दोनों के नाम से जानी जाती है। एग्जाम में कई बार केवल ये दे देंगे कि एब्सिसा बताओ या फिर केवल ये दे देंगे, दोनों लिखा हो ऐसा भी हो सकता है, पर आपको काम तो वही करना है कि किसी भी सारे जो गिवन पॉइंट्स हैं उनके क्या बताने हैं, उनके एक्स की वैल्यू बतानी है, एक्स के कोऑर्डिनेट्स बताने हैं। चलो 42, अब क्या बताना है इस बारे में, इसमें y coordinate बताना है, मतलब y की वैल्यू बतानी है, जिसका दूसरा नाम या फिर गणित में नाम क्या है, ऑर्डिनेट है। चलिए y की वैल्यूज मतलब यहाँ पे पांच, यहाँ पे शून्य, यहाँ पे सात, पांच शून्य सात, ये तीन वैल्यूज होंगी यहाँ पे y coordinate के रूप में, जो कि आपके y की वैल्यू बताएंगी। और पहली तीन वैल्यूज किसके बारे में बता रही हैं, वो x के बारे में बता रही हैं, जो कि हमसे नहीं पूछा है। चलिए आसान था सवाल। सवाल नंबर 43 क्या बोल रहा है आपसे, plot the given points on a graph sheet and check if the points lie in the straight line. If not, name the shape they form when joined in the given order.
आपको क्या करना है, इन सारे पॉइंट्स को प्लॉट करना है, उसके बाद बताना है कि क्या वो एक स्ट्रेट लाइन में है और यदि नहीं है तो फिर कौन सा शेप फॉर्म कर रहे हैं। कैसे बनाओगे सर? यहाँ पे हम देखेंगे, हमें चाहिए एक ग्राफ पेपर, बिल्कुल ठीक, जिसमें हम बनाएंगे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। लंबाई कितनी होगी सर? देखिए वाई की वैल्यू एट मैक्स जा रही है 8, तो हम कर सकते हैं कि 10 10 का बना सकते हैं कि यहाँ पे भी 10 और वहां पे भी 10, कोई दिक्कत नहीं है। एक से आप शुरू करोगे यहाँ पे शून्य से, उसके बाद क्या होगा, हर एक ग्रीन बॉक्स पे एक एक वैल्यू। उसके बाद आप मार्क करते जाएंगे भाई वन कॉमा टू मतलब एक्स पे वन वाई पे टू, तो यहाँ कहीं आएगा। फिर टू कॉमा फोर तो मतलब एक्स पे टू वाई पे फोर, तो मतलब यहाँ कहीं आएगा। थ्री कॉमा सिक्स तो यहाँ कहीं आ सकता है, और फोर कॉमा एट तो मतलब और ऊपर जाएगा, कुछ इस प्रकार। और अगर आप ध्यान से देखें तो शायद ये एक स्ट्रेट लाइन में लाई करेंगे। Yes they lie in a straight line. अगर हम आपको असल चित्र दिखाएं कि कैसा दिखेगा तो कुछ ऐसा होगा। यहां पे आपका चित्र क्या हो रहा है भाई, शून्य से कहानी स्टार्ट हो रही है। पहला पॉइंट है आपका वन कॉमा टू, फिर टू कॉमा फोर, फिर थ्री कॉमा सिक्स, फिर फोर कॉमा एट, और इन चारों को जब आप ड्रॉ करेंगे आपको क्या मिलेगी, एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी। सोचने वाली बात यहाँ पे क्या क्या है, तो सबसे पहली बात तो यहाँ पे कि x और y की वैल्यू हमेशा लिखनी है। और कहां तक बना है ग्राफ, देखो भले ही x में 4 पे खत्म हो रहा है, पर y की रिस्पेक्ट करते हुए अगर y में बना है 10 का, तो हमने भी x में 10 का ही बनाया है ताकि एक सिमिलैरिटी बनी रहे और इमेज अच्छी नीट एंड क्लीन दिखे। और क्या है हमारा कंक्लूजन कि हाँ बिल्कुल ये एकदम सीधी लाइन में क्या कर रहे हैं, लाई कर रहे हैं, they are lying on the lying on the straight line, जैसा कि हमने पहले चर्चा की थी। चलिए यहाँ पे हम कर सकते हैं स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे। सवाल नंबर 44 क्या बोल रहा है आपसे, अब भी आपको पॉइंट्स प्लॉट करने और बताना है कि भाई कौन सा शेप बनेगा। कैसे करोगे सर? ये तो बहुत सिंपल है, हालांकि वैल्यूज बहुत छोटी छोटी हैं तो मैक्सिमम वैल्यूज टू टू, तो आप कहां तक जा सकते हैं, आप तीन या चार चार का बना सकते हैं। शून्य से स्टार्ट करेंगे, एक बनेगा आपका एक्स एक्सिस, दूसरी बनेगी आपकी वाई एक्सिस, ठीक है। तो शून्य के बाद यहां आप लिखेंगे एक दो तीन चार, और यहां पे भी एक दो तीन चार, ठीक है। चलिए पहला पॉइंट वन कॉमा वन तो यहां कहीं लाई करेगा। दूसरा पॉइंट वन कॉमा टू तो एक्स की वैल्यू वन वाई की वैल्यू टू यहां लाई करेगा, ठीक है। फिर तीसरा पॉइंट टू कॉमा वन तो एक्स की वैल्यू टू वाई की वैल्यू वन मतलब यहां लाई करेगा, और टू कॉमा टू मतलब यहां पे लाई करेगा। तो देखने में तो ये आपको एक स्क्वायर जैसा लग रहा है, ना कि स्ट्रेट लाइन, ठीक है। चलिए देखिए हमने यहाँ पे कंप्यूटर महाशय से भी वेरीफाई कर लिया, उनका जवाब भी आ रहा है भाई one comma one two comma one two comma two one comma two, it's not a straight line, it's forming a square. जैसे इन्होंने नाइन नाइन का बनाया, इतना बड़ा आपको बनाने की जरूरत नहीं है, आप चार चार या पांच पांच का भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस नीटनेस का ध्यान रखना है, गंदगी नहीं मचानी है अपने परीक्षा पत्र में या फिर अपने उत्तर पुस्तिका में, ठीक है। चलिए और शेप कौन सा बना है? स्क्वायर का बना। अब यहाँ पे four comma two, two comma four, three comma three, five comma four, क्या करना है? वही जो अब तक करते आए हैं, एक कार्टेशियन प्लेन बनाइए जहां पे आपको कहां तक वैल्यू चाहिए, पांच तक चाहिए तो दस दस बना लीजिए, आठ आठ भी चलेगा, छह छह भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा कोई नियम नहीं है कि दस दस का ही बनाना है हर बार, ठीक है। आप छह छह का, पांच पांच का, पांच का ना बनाए क्योंकि पांच तो है ही स्वयं, तो छह या सात का एटलीस्ट बनाए। तो जो भी आपकी हाईएस्ट वैल्यू है या तो x या तो y में, उसमें प्लस वन करके उतना तो आपको बनाना ही चाहिए। जैसे यहां पे हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे देखिए नाइन नाइन का बनाया है, और जब आप इन पॉइंट्स को प्लॉट करेंगे तो आपको पहला पॉइंट मिलेगा फोर कॉमा टू, यहां कहीं x की वैल्यू फोर, y की वैल्यू टू। दूसरा पॉइंट है टू कॉमा फोर, तो x की वैल्यू टू, y की वैल्यू फोर, और यहां पे मीट कर रहे हैं। तीसरी है थ्री कॉमा थ्री, तो x की वैल्यू थ्री, y की वैल्यू थ्री, तो यहां कहीं पे इनका मिलन हो रहा है। लास्ट है फाइव कॉमा फोर, तो x की वैल्यू फाइव, y की वैल्यू फोर, तो जवाब हो गया फाइव कॉमा फोर। और हम अगर देखें तो ये कौन सा शेप बन रहा है, तो अगर हम पूरा यहाँ पे जो हमारी लाइन है उनको हटा के देखेंगे तो एक ट्राइंगल, त्रिकोण, त्रिभुज नामक शेप बन रहा है, जैसा कि आपको दिख रहा है। तो ये तीन पॉइंट हैं, आपको क्या हुआ यहाँ पे, किसकी प्राप्ति हुई, ट्राइंगल की प्राप्ति हो रही है। चलिए स्क्रीन क्लियर, अगला प्रश्न देख लेते हैं। 44 क्या बोल रहा है, if y coordinate is three times x coordinate, form a table of for it and draw a graph. ठीक है, अगर y coordinate x coordinate का तीन गुना है, मतलब जो भी x की वैल्यू आ रही है, जो भी x की वैल्यू है उसका तीन गुना है y की वैल्यू। उदाहरण के तौर पे हमने यहाँ पे एक टेबल बनाया, मान लीजिए x और y का, x की वैल्यू शून्य तो तीन गुना मतलब y की वैल्यू भी शून्य हो गई यहाँ पे, तो x की वैल्यू वन तो y की वैल्यू तीन गुना मतलब थ्री, x की वैल्यू टू तो y की वैल्यू सिक्स, x की वैल्यू थ्री तो y की वैल्यू नाइन, x की वैल्यू फोर तो y की वैल्यू ट्वेल्व, x की वैल्यू फाइव तो y की वैल्यू तीन गुना मतलब फिफ्टीन। ठीक है, अब इसका ग्राफ कैसा बनेगा भाई, इन सारे पॉइंट्स को आपको प्लॉट करना पड़ेगा। Zero comma zero, one comma three, कहां तक जाना है, ऐसी कोई लिमिट नहीं है, आप बारह पंद्रह तक जाके भी छोड़ सकते हैं या फिर बारह तक जाके भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आइए हम यहाँ पे इसका डायग्राम देख लेते हैं अगर हमें अवेलेबल होगा तो। देखिए टेबल यहाँ जो हमने बनाया वही बना, one comma three, two comma six, three comma nine और फोर कॉमा ट्वेल्व जैसा कि हमने बनाया। हालांकि हम फाइव कॉमा फिफ्टीन तक भी गए, पर यहां पे तो हमारे समाधान में फोर कॉमा ट्वेल्व पे रोक दिया गया है। और अगर आप इसका ग्राफ बनाएंगे तो क्योंकि हाईएस्ट वैल्यू 12 है तो दोनों साइड आपने 12 12 यहाँ पे वैल्यूज लिखी हैं, x की वैल्यू 12, y की वैल्यू 12, यहाँ पे जीरो सब कुछ स्टार्ट होगा, वहां पे लिखा x axis, यहाँ पे लिखा y axis. Point को प्लॉट करना अब तक तो आप सीख गए हैं भाई, वन कॉमा थ्री कैसे प्लॉट होगा, तो पहले x की वैल्यू तो वन, फिर y की वैल्यू थ्री, तो वन कॉमा थ्री यहाँ पे आएगा। टू कॉमा सिक्स मतलब x की वैल्यू टू, तो आपने इस तरीके से टू पे लाइन बनाई, फिर एक सिक्स पे लाइन बनाई, जहां पे दोनों मिल गए वहां पे वो पॉइंट हो जाएगा two comma six. Three comma nine तो x की पे थ्री, y पे नाइन, जहां पे दोनों मिल गए वहां पे आपका कोऑर्डिनेट्स। ठीक है, ऐसे भी आप कर सकते हैं। फोर कॉमा ट्वेल्व मतलब आपको क्या करना है, बनाना है। तो भाई x की वैल्यू फोर, तो जहां पे x इक्वल टू फोर आया वहां से बनाना शुरू किया, और y इक्वल टू ट्वेल्व मतलब कहां पे वो दोनों मीट हो रहे हैं, वो पॉइंट होगा फोर कॉमा ट्वेल्व। ऐसे कोई बोले फाइव कॉमा फिफ्टीन, तो इसको आप और ऊपर बढ़ा के पंद्रह तक ले जा सकते हैं, मर्जी आपकी है। आसान था ये, यस सर। खाली क्या यहाँ पे ट्रिक थी कि भाई y कोऑर्डिनेट x कोऑर्डिनेट का कितना टाइम्स है, थ्री टाइम्स है, तीन गुना है। चलिए स्क्रीन करेंगे यहाँ पे क्लियर और मूव करेंगे सवाल नंबर 45 की ओर, जो क्या बोल रहा है आपसे, make a line graph for the area of square as per the given table. एक आपको स्क्वायर की साइड दिया अलग अलग और टेबल दिया है, ठीक है, और आपको इसके लिए क्या बनाना है, ग्राफ बनाना है, ठीक है। उदाहरण के तौर पे एरिया है वन तो साइड है वन, एरिया है टू तो साइड है four, area three side sorry side three तो एरिया नाइन, साइड फोर तो एरिया सिक्सटीन। पॉइंट्स आपको दिए हैं स्क्वायर के। अब आपको क्या करना है, केवल ग्राफ ड्रॉ करना है। तो आप क्या करोगे, देखो हाईएस्ट वैल्यू 16 तक जा रही है तो आपको भी वहां तक जाना पड़ेगा। तो वो ग्रीन शीट पे 16 पॉइंट्स आपके आने चाहिए। तो जब आप लाइन ड्रॉ कर रहे हैं तो काउंट कीजिएगा, आपको हमेशा पता होना चाहिए जो शीट है ग्राफ पेपर की उसमें कितनी लाइंस होनी चाहिए, ठीक है। उसके हिसाब से आप इन सबको एडजस्ट करेंगे। अगर हम आपको इसका चित्र दिखाएं तो कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा। देखिए यहाँ पे 16 तक है, एक्स पे इस बार 12 पे ही छोड़ दिया बिकॉज ज्यादा बड़ा हो जाएगा ग्राफ, इसलिए वन कॉमा वन ये रहा, टू कॉमा टू ये रहा, थ्री कॉमा नाइन ये रहा, फोर कॉमा सिक्सटीन यहाँ पे आपको दिख रहा है। अब आप बनाएंगे फाइव कॉमा फाइव तो वो और ऊपर जा, फाइव कॉमा ट्वेंटी फाइव बनेगा तो ठीक है, तो वो कैसा होगा, वो और ऊपर जाएगा। क्या ये ग्राफ लीनियर है? तो अगर आप ध्यान से देखें तो ग्राफ यहाँ पे टिल्ट हो रहा है जीरो से लेकर वन के बीच में। फिर जब आप टू से फोर में जाएंगे तो थोड़ा और टिल्ट हो जाता है, फोर से जाएंगे, टू से जाएंगे थ्री में तो और, फिर थ्री से नाइन जाएंगे तो और टिल्ट होते जाता है। कुछ इस तरीके से आपका ग्राफ जाता है। एक सीधी सरल सिंपल स्वच्छ स्ट्रेट लाइन तो नहीं बन रही है, तो ये लीनियर ग्राफ तो नहीं है। एरिया का जो ग्राफ होता है वो लीनियर ग्राफ नहीं होता है, उसमें हल्के से ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं, बहुत माइन्यूट माइन्यूट से पर आते हैं। तो आपने साइड बना ली, आपने एरिया लिख लिया। देखो यहाँ पे नोटिस करने वाली बात, यहाँ पे इन्होंने लिखा है एक्स वाई जो हम हमेशा लिखते हैं, साथ में ये भी लिखा है कि भाई एक्स एक्सिस पे क्या दर्शा रहे हैं, तो वो बोल रहे हैं साइड और यहां बोल रहे हैं एरिया, और यूनिट क्या है तो ये इन सेंटीमीटर, ये इन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये चीजें बहुत बारीक सी हैं और हम अक्सर इन्हें इग्नोर कर देते हैं, पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके कंप्लीट ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन के लिए कि कहां पे क्या है। पिछले सारे क्वेश्चंस में कहीं पे भी बताया नहीं था कि कौन सी वैल्यू किसकी, केवल एक्स और वाई की वैल्यू दी थी, पर यहां पे क्योंकि आपको डिफाइन किया है तो आप भी डिफाइन करते हुए ही आगे बढ़ेंगे। यहां पे हमने किया है स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ।
प्रश्न क्रमांक छियालीस फोर्टी सिक्स से हमारा यहाँ पे क्या बोल रहा है हमसे कि the cost of notebook is rupees ten. एक नोटबुक की कॉस्ट कितनी है? दस रुपए है। Draw graph after making a table showing cost of two three four notebooks, use it to find. Use it मतलब नोट टेबल का नहीं, ग्राफ पेपर का यूज करना है, ग्राफ जो बनाओगे उसका यूज करना है। The cost of seven notebooks and the number of notebooks that can be purchased with fifty rupees. ठीक है, कैसे करोगे आप इसको? तो भाई एक नोटबुक की कॉस्ट है दस रुपए, तो आप बनाएंगे यहाँ पे टेबल एक जिसमें होंगे दो कॉलम्स, ठीक है, होंगे दो रोज, ऐसा आप कह लीजिए, जैसे भी आप बनाना चाहें। तो एक हो जाएगा आपका क्वांटिटी और दूसरा हो जाएगा प्राइस। तो अगर एक किताब है तो दस, दो किताब है तो बीस, तीन किताब है तो तीस, चार किताब है तो चालीस और इस तरीके से पांच किताब है तो पचास का सिलसिला चलेगा। अब इसका ग्राफ कैसे बनाएंगे? तो ग्राफ बनाते वक्त कृपया थोड़ा सा सावधानी बरतें, ध्यान दें ग्राफ कैसे बनेगा। सबसे पहले आपने बनानी है वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस, बिल्कुल ठीक, ये शून्य यहाँ पे वाई। चलिए एक्स एक्सिस पे जब आप वैल्यू देखेंगे तो एक्स एक्सिस पे आप रखेंगे इंडिपेंडेंट वेरिएबल। अब यहां पे पहले गेस करना है कौन सा इंडिपेंडेंट है और कौन सा डिपेंडेंट है। सर ये जो क्वांटिटी है ये जो है कोई भी इंसान कितनी भी ले सकता है, तो यहां पे क्वांटिटी हो जाती है इंडिपेंडेंट, आजाद, कि आपको जो चाहिए उतना लीजिए। हालांकि जो कॉस्ट है उसको तो आप कैसे पता लगाएंगे सर? उसको पता लगाने का एक ही तरीका है कि जो भी आपने क्वांटिटी बोली है उसमें इंटू टेन करके निकाला जाएगा। तो प्राइस को बिना क्वांटिटी के आप नहीं निकाल सकते। प्राइस निकालने के लिए आपको क्वांटिटी चाहिए ही चाहिए। तो यहां पे क्वांटिटी हो जाएगी इंडिपेंडेंट वेरिएबल और प्राइस हो जाएगा डिपेंडेंट वेरिएबल। और अक्सर जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है उसे एक्स पे दर्शाया जाता है। तो यहां पर लिखेंगे शून्य के बाद one two three four five six seven eight nine, आप टेन तक बना सकते हैं। ठीक है, अब बात आती है वाई एक्सिस की। सर वाई एक्सिस पे यदि आप वैल्यूज देखेंगे, मतलब डिपेंडेंट वेरिएबल को देखेंगे तो उसकी वैल्यूज हैं दस, बीस, तीस, चालीस, पचास। और यदि आप ऐसे बनाएंगे इसको तो बहुत बड़ा ग्राफ बनेगा, नोटबुक में तो आ ही नहीं पाएगा। लेकिन हमारे पास एक स्पेशल टूल है जिसका यूज करके हम आसानी से इस ग्राफ को बना सकते हैं। वो क्या कहता है टूल कि आप शून्य के बाद एक नहीं, आप शून्य के बाद दस बना लीजिए। ठीक है, पर लेकिन यही सिलसिला मेंटेन रखिए। जैसे अगर आपने शून्य से लेकर दस बनाया एक बॉक्स में, तो दस के बाद अगला बनेगा बीस का, फिर अगला बनेगा तीस का, फिर अगला बनेगा चालीस का, उसके बाद वाला बनेगा पचास का, फिर साठ और सत्तर। ठीक है, पर क्योंकि आपने ये चीटिंग की है, आपने ये गैप को कम बढ़ा दिया है, मतलब ऐसे एक बॉक्स होता है एक वैल्यू, पर आप 10-10 वैल्यू दिखा रहे हैं, तो ये जो आपने शॉर्टकट अपनाया है इसको आपको मेंशन करना पड़ता है, और इसी को मेंशन करने को कहा जाता है स्केल बताना। क्या बताना? स्केल।
अब स्केल का क्या तात्पर्य यहाँ पे है कि भाई आपने कितनी वैल्यूज किस बॉक्स में दर्शाई हैं वो इन्फॉर्म करना। जैसे यहाँ पे आप लिखेंगे कि भाई वाई एक्सिस के लिए, ठीक है, अगर मैं इसको यहाँ की जगह नीचे लिखूं क्योंकि जगह थोड़ी यहाँ कम पड़ सकती है, तो यहाँ लिख देते हैं स्केल, ठीक है। तो आपके पास है वाई एक्सिस केवल यहाँ पे। सर एक्स एक्सिस पे भी तो हमने वैल्यूज लिखी हैं, बिल्कुल लिखी हैं, लेकिन आप एक बात बताओ, एक्स एक्सिस पे जीरो के बाद क्या आना चाहिए? वन, वही आया है, यस सर। तो मतलब यहाँ पे आपने कुछ भी अलग नहीं किया है ना, कुछ हटके नहीं किया है, जो नॉर्मल होता है सीक्वेंस वही लिखा है, परंतु यहाँ पे आप 10-10 वैल्यू स्किप कर रहे हैं। देखा जाए तो ये भी सीक्वेंस ही है, 10 20 30 40 50, लेकिन जीरो के बाद जहाँ वन आना चाहिए वहाँ आप टेन से शुरू कर रहे हैं। तो ये चीज आपको कवर अप करने के लिए स्केल मेंशन करना पड़ता है कि भाई वाई एक्सिस पे वन सेंटीमीटर, ये जो कि होता है आपका एक बॉक्स, किसी भी ग्राफ पेपर का जो एक बॉक्स होता है उसकी वैल्यू हमेशा कितनी होती है, वन सेंटीमीटर। वन सेंटीमीटर क्या दर्शा रहा है आपके लिए, दस रुपए दर्शा रहा है। तो अगर यहाँ पे आप एक दो तीन चार सेंटीमीटर चल रहे हैं, बेसिकली आप कितने रुपए तक चल रहे हैं, चालीस रुपए तक। इस बात का ध्यान रखें। और ये जो आपने जंप मारे हैं उसको डिफाइन करने के लिए आपने वहाँ पे स्केल लिख दिया। अब बस वैल्यूज को पुट करना है। तो यहाँ पे देखो one two three four five six seven ऐसे करके आपको पूरा आपका ग्राफ मिल जाएगा। इन्हें आप ज्वाइन कर देंगे तो फिर आपको आपका लाइन ग्राफ या फिर और सटीक वे में कहें तो लीनियर ग्राफ आपको मिल जाएगा। अब अगर आपने ये चीजें करनी है तो हम एक बार चित्र देख लेते हैं इसका कैसा बनेगा एग्जैक्टली, उसके बाद हम दो क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे। चलिए, ऐसा कुछ बनना चाहिए आपका ग्राफ। देखिए यहाँ पे शून्य के बाद एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, यहाँ पे दस बीस तीस चालीस पचास। देखो साफ साफ लिखा है एक्स के लिए क्या है, नंबर ऑफ नोटबुक या फिर क्वांटिटी ऑफ नोटबुक्स, ठीक है। और वाई पे क्या लिखा है, कॉस्ट ऑफ नोटबुक्स, कितने पैसे लगेंगे। अब आपके सवाल क्या थे, the cost of seven notebook. Seven notebook कहाँ है सर, ये रही सेवन नोटबुक्स, इनकी कॉस्ट कितनी होगी सर, ये रही सेवन टेन जा सेवेंटी। तो हमें ग्राफ के हिसाब से बतानी थी, तो ग्राफ के हिसाब से हम इस पॉइंट को हाईलाइट कर देंगे और यहां लिख देंगे रुपीस सेवेंटी। हालांकि हम कैलकुलेट करके ही बता सकते हैं, लेकिन अब हमें ग्राफ का यूज करने को बोला है तो हम मार्क करके ही बताएंगे। अगला, the number of notebooks that can be be purchase with पचास रुपए। अब क्या है आपके पास फिफ्टी रुपीज हैं, तो कितनी बुक्स आप ले पाएंगे। तो ये फिफ्टी आपने एरो बनाया कि हम फिफ्टी से जा रहे हैं ग्राफ की तरफ, फिर ग्राफ की मदद से हम आए नीचे मुड़ के फाइव की तरफ, तो ये हो जाएगा आपका आंसर फाइव। यहां पे आप इस तरीके से करें कि आप सेवन से गए इस पॉइंट की तरफ और यहां से आए तो आपने सेवेंटी को मार्क किया, ठीक है। तो कितनी बुक्स होंगी भाई पचास रुपए में, फाइव नोटबुक्स।
क्या आपको ये समझ में आया? यस सर, कहीं कोई शंका मन में नहीं सर, आसान सा ये प्रश्न, उससे भी आसान तरीके से हमने कर दिया जवाब को मार्क। चलिए स्क्रीन क्लियर, और यहाँ पे हमने किया है अगले प्रश्न का रुख। सवाल नंबर 47 आपसे क्या बोल रहा है, explain the situations represented by the following distance time graph. ठीक है, जैसे अब यहाँ पे देखिए पहला वाला ग्राफ क्या बोल रहा है आपको, तो अगर आप ध्यान से देखें तो ग्राफ बिल्कुल बीच में से जा रहा है, मतलब अगर आप वैल्यूज देखेंगे तो हो सकता है एक घंटे में, फिर दो घंटे में, तीन घंटे में, कुछ इस प्रकार आप आसानी से जा रहे हैं। ठीक है, और क्योंकि ग्राफ एकदम बीच में से जा रहा है तो आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पे ग्राफ क्या है, यूनिफॉर्म स्पीड दर्शा रहा है। ठीक है, कि गाड़ी चलती जा रही है और एक फिक्स स्पीड पे चलती जा रही है, तभी ग्राफ एकदम सीधे जा रहा है, एक फिक्स पैटर्न में जा रहा है। ठीक है, यूनिफॉर्म स्पीड का यहाँ पे हो गया। यहाँ पे देखो कि भाई पहले ग्राफ सही चल रहा था एक बढ़िया यूनिफॉर्म स्पीड पे, पैरेलल का मतलब है ग्राफ क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, मतलब गाड़ी रुक गई। तो आप क्या लिखेंगे, यूनिफॉर्म फर्स्ट, ठीक है, उसके बाद आप लिखोगे स्टॉप्ड लेटर, कि बाद में वो रुक गई। क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो ग्राफ के हिसाब से टाइम तो आगे बढ़ता जा रहा है पर डिस्टेंस तो उतना ही है, डिस्टेंस तो उतना ही है। ठीक है, तो अब आप यहाँ पे जब आप देखेंगे लास्ट वाले में अगर आप देखें तो स्पीड एक जो आपका डिस्टेंस और टाइम है वो एकदम से बढ़ रहा है, मतलब थोड़े से टाइम में बहुत ज्यादा डिस्टेंस आपने ट्रैवल कर लिया है। तो मतलब क्या होगा, initially fast then kept slowing down, क्योंकि यहाँ पे देखोगे अगर आप तो धीरे धीरे ग्राफ टर्न हो रहा है, मतलब क्या हो रहा है, स्पीड धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो आप लिखोगे इनिशियली, इनिशियली आपकी स्पीड हाई है, हाई स्पीड, ठीक है, उसके बाद आप it keeps going down, it keeps going down, मतलब नीचे जाती जा रही है, कम होती जा रही है धीरे धीरे। और एक पॉइंट देखो, कुछ पॉइंट ऐसे आ रहे हैं कि लगभग डिस्टेंस और स्पीड टाइम बराबर ही है, मतलब कुछ ज्यादा ही टाइम आपने कर दिया फिर भी आपका डिस्टेंस उतना ही है, कुछ ज्यादा मूवमेंट नहीं हुआ है। तो पहले बहुत तेज चले आप, फिर एकदम से थोड़े धीरे होते चले गए, इसलिए आपका ग्राफ कैसा हो रहा है, ऐसा टर्न हो रहा है। ठीक है, चलिए स्क्रीन क्लियर। तो पहले वाले में यूनिफॉर्म स्पीड, दूसरे वाले में यूनिफॉर्म इनिशियली, उसके बाद फिर सीधे हो गए एकदम, मतलब कोई भी डिस्टेंस नहीं। तीसरे वाले में इनिशियली तेज और फिर बाद में थोड़ा सा स्लो हो जाने का यहाँ पे ग्राफ बनाया गया है। चलो सवाल नंबर 48 क्या बोल रहा है, complete the given table and draw the graph for each. आपको यहाँ पे x की वैल्यूज दी है और y की इक्वेशन दी है कि x की वैल्यू क्या रखने पे y की वैल्यू क्या आएगी। तो पहले हम इनको कंप्लीट करते हैं, उसके बाद हम ग्राफ बनाएँगे। चलिए, अगर x की वैल्यू 2 है तो y की वैल्यू कैसे निकालेंगे, सर y की वैल्यू निकालने के लिए जहां पे x था वहां पे x की जगह पे उसकी वैल्यू लिख देंगे। जैसे यहाँ पे हमने टू की जगह x की जगह लिख दिया टू, तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन, तो ये वैल्यू हो जाएगी सेवन, टू कॉमा सेवन। चलो नेक्स्ट वाले में यदि x की वैल्यू है थ्री तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी सर, ये हो जाएगी थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस वन, तो मतलब हो जाएगा यहाँ पे टेन। कितना हो जाएगा आपका जवाब, यहाँ पे हो जाएगा दस। चलिए आपके पास x की वैल्यू है, आपके पास y की वैल्यू है। अब आपने क्या करना है, आपने केवल ग्राफ बनाना है बट लेकिन वैल्यूज का ध्यान रखें। तो दो एक्सिस, एक x दूसरी y, यहाँ पे शून्य, यहाँ पे x, यहाँ पे y। चलिए जब x की वैल्यू है जीरो तो पहले आप मार्क कर लीजिए x कहां तक चाहिए। वैसे तो आपको तीन तक चाहिए, पर क्योंकि y की वैल्यू जा रही है दस तक तो दोनों तरफ आप दस दस बना सकते हैं। समय की कमी हो यदि एग्जाम में तो दस तक ना जाके पांच छह पे रोक दें x की वैल्यू को, y को तो आपको दस तक लेके जाना ही पड़ेगा। उसके बाद कोऑर्डिनेट्स को मार्क करना है भाई, जीरो कॉमा वन कहां आएगा तो लगभग यहां आएगा, वन कॉमा फोर कहां आएगा तो यहां कहीं आएगा, ठीक है, टू कॉमा सेवन तो यहां कहीं आएगा, उसके बाद फिर थ्री कॉमा टेन तो मान लीजिए यहां कहीं आएगा। अगर आप सारी वैल्यूज लिख के ड्रॉ करेंगे तो फिर जब आप इनका ग्राफ ड्रॉ करेंगे, इनको कनेक्ट करेंगे तो आपको एक ग्राफ मिलेगा। हमेशा पॉइंट्स को केवल मार्क करके नहीं छोड़ना है, सारे पॉइंट्स को टच करके एक ग्राफ भी बनाना है ताकि वो आपको कंप्लीट सेंस दे। यदि मैं आपको एग्जैक्टली दिखाऊं तो कुछ ऐसा बनेगा आपका ग्राफ, जैसा कि हमने कहा था कि भाई टू कॉमा सेवन है और थ्री कॉमा टेन है। देखिए zero comma one, one comma four, two comma seven, three comma ten. देखिए x की वैल्यू इन्होंने एट तक छोड़ दी, आप सिक्स पे भी छोड़ सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, परंतु हाँ y की वैल्यू टेन तक ले गए because y की जरूरत है। और एकदम सीधा ग्राफ बन रहा है, ग्राफ के सारे पॉइंट्स को हमेशा कनेक्ट करना है, बिना कनेक्ट करे कोई भी पॉइंट को नहीं छोड़ना है, वो गलत हो जाएगा। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नहीं सर। आसान प्रश्न, उससे भी आसान जवाब। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या बोल रहा है। फिर से नई इक्वेशन है, आपको केवल ग्राफ बनाना है, आसान सा सवाल है। Y की वैल्यू है x माइनस वन, तो भाई y कैसे आएगा, x की वैल्यू पुट करने पे आएगा, टू माइनस वन मतलब वन, यहाँ पे फोर माइनस वन मतलब थ्री, सिक्स माइनस वन मतलब फाइव। एकदम ही सिंपल सरल सुंदर आसान इक्वेशन। वैल्यूज मिल गई x और y की, भाई x की वैल्यू वन तो y की वैल्यू जीरो, x की वैल्यू टू, y की वैल्यू वन, x की वैल्यू फोर, y की वैल्यू थ्री, x की वैल्यू फाइव, y की वैल्यू सिक्स। अब आप क्या करेंगे, ग्राफ पेपर पे इनको प्लॉट करेंगे। देखो x और y की जो वैल्यूज है वो एट मैक्स जा रही है सिक्स तक, तो आप छह छह का या फिर सात या आठ आठ का बना सकते हैं और अपने पॉइंट्स को प्लॉट कर सकते हैं। कैसे बनाएंगे, देखो यहाँ पे शून्य से स्टार्ट होगा, एक एक्स एक्सिस एक वाई एक्सिस।
आप यहाँ पे पॉइंट्स बनाएंगे तो एक दो तीन चार पांच छह सात, यहाँ पे भी पॉइंट्स एक दो तीन चार पांच छह सात, ये यहाँ पे वन कॉमा जीरो से स्टार्ट होगा पहला पॉइंट, x की वैल्यू वन, y की वैल्यू जीरो, तो कहाँ लाई करेंगे, ऑब्वियस सी बात है x axis पे। दूसरा पॉइंट है टू कॉमा वन, तो x की वैल्यू टू, y की वैल्यू वन, वो भी आपने मार्क कर दिया। फोर कॉमा थ्री तो वो फोर, वहां पे थ्री, और सिक्स कॉमा फाइव तो x पे सिक्स, y पे फाइव। सारे पॉइंट्स को पहले प्लॉट करना है, उसके बाद कोशिश करना है कि इनको एक ही लाइन में लाके आप ज्वाइन करें, ठीक है। कृपया ऐसे रैंडमली लाइन ना खींच दें और रफ से ना खींचें, कृपया स्केल का यूज करें, कुछ इस तरह अपने मन से ना जोड़ दें, ठीक है, तो वो थोड़ा गंदा दिखेगा। स्केल का यूज करें तो आप आसानी से जज कर पाएंगे स्ट्रेट लाइन में है या फिर नहीं है। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर, आसान था। जी सर। दो स्टेप होते हैं, दो या तीन स्टेप होते हैं। पहला स्टेप इक्वेशन को समझो, दूसरा स्टेप इक्वेशन की मदद करके एक्स और वाई की वैल्यू निकालो, इक्वेशन की मदद से एक्स और वाई की वैल्यू निकालो। तीसरा स्टेप ग्राफ पेपर पे बनाना शुरू करो। पहले देखो हाईएस्ट वैल्यू कितनी, उसके हिसाब से एक्स और वाई को कहां तक बनाना है वो डिसाइड करो, फिर पॉइंट्स को प्लॉट करो। पॉइंट्स प्लॉट करने के लिए इस तरह से लाइनें भी ड्रॉ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बिना लाइन के भी कर सकते हो, हाँ डैश वाली लाइन भी बना सकते हो, लेकिन समय बर्बाद नहीं करना, ठीक है। कुछ भी चलेगा, but the only thing is diagram should be neat and clean, बहुत ज्यादा गंदगी नहीं मचानी, ठीक है, और बहुत ज्यादा इरेज भी नहीं करना, उससे भी पेपर आपका थोड़ा गंदा हो जाता है। तो बी कॉन्फिडेंट, आराम से चेक करके अपने जवाब लिखो और फिर आसानी से अपने फुल मार्क्स लेकर जाओ। चलिए सवाल नंबर 49 क्या बोल रहा है, study the given graph A and B, ठीक है, and complete the corresponding table. चलिए हमें यहाँ पे x की वैल्यू दी है और ग्राफ की मदद से y की वैल्यू हमने पता लगानी है। जैसे पहले x की वैल्यू शून्य है तो भाई x की वैल्यू शून्य मतलब y की वैल्यू भी यहीं पे होनी चाहिए ग्राफ के हिसाब से। ग्राफ भी शून्य से स्टार्ट हो रहा है तो जब x की वैल्यू शून्य तो y की वैल्यू भी शून्य। अब x की वैल्यू आपने कर दी वन, तो वन के हिसाब से y की वैल्यू क्या होगी, तो पहले आप x से शुरू होके y तक गए, y की वैल्यू आ गई वन, फिर वहां पे जो ग्राफ से y की तरफ गए तो ये भी आ गई वन। x की वैल्यू आपने ली टू, तो टू से आपका सफर स्टार्ट, आप गए ग्राफ तक, ग्राफ को आपने टच किया, जहां पे ग्राफ टच हो रहा है वहां से आपने निकाली भाई y की वैल्यू कितनी है, तो वो भी आ रही है कितनी, लगभग ते ऑलमोस्ट टू के बराबर। चलिए तीसरा वाला x की वैल्यू थ्री से शुरू करना है, आप थ्री पे गए, सामने आपने करस्पॉन्डिंग वैल्यूज को देखा जो कि लगभग थ्री के बराबर ही आ रही है, तो यहाँ पे भी अब क्या लिखोगे, आपका आंसर कितना है, थ्री होना चाहिए। तो वहां पे x1 तो y1, x2 तो y2। वैसे मेरे पास इतने नीट डायग्राम नहीं है, पर अगर आपके पास है तो आप नोटबुक में एक बार चेक कर लेना। जैसे यहाँ पे ऐसे देखा जाए तो ये थ्री से थोड़ा नीचे आ रहा है, अगर मैंने सही लाइन बनाई है तो।
ठीक है, चलिए एक बार ट्राई कर लेते हैं, एक और बार स्ट्रेट लाइन एकदम बनाएंगे हम यहाँ पे कुछ इस प्रकार, और ये लाइन थ्री से थोड़ी नीचे है तो आप 2.7 भी लिख सकते हैं। ऐसे टू वाली जो लाइन है उसको भी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये वाली लाइन है टू की और ये है टू के थोड़ा सा नीचे, तो आप रफली टू भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, वहां पे भी थ्री लिख सकते हैं, कोई समस्या नहीं आएगी। ओनली थिंग इज जब आपको एग्जाम में ग्राफ मिलेगा तो वहां पे देख लेना क्या वैल्यूज आ रही हैं। ठीक है, चलो इसका बी पार्ट देख लेते हैं। इन द गिवन मैप्स वही करना, आपको वैल्यूज बतानी है। X की वैल्यू शून्य तो y की वैल्यू कितनी, देखो x की वैल्यू शून्य है तो भाई y की वैल्यू कितनी, जहां से y स्टार्ट हो रहा है तो ये वाली वैल्यू है आपकी। At this point x is शून्य बट y is to. ऐसे देखा जाए तो यहां तो सब जगह पे x की वैल्यू शून्य ही होगी, पर जहां पे ग्राफ टच कर रहा है हम वहां से स्टार्टिंग पॉइंट मानते हैं। तो भाई x की वैल्यू शून्य पे y की वैल्यू कितनी, टू आ रही है, तो आप यहां पे क्या लिखेंगे, टू। अब जब आपने रखी x की वैल्यू वन तब आपको क्या मिल रहा है, तो भाई x की वैल्यू वन रखने पे y की वैल्यू लगभग लगभग फोर के बराबर आ रही है। चलिए अब आपने रखा x की वैल्यू टू तो आपको क्या मिलेगा, x की वैल्यू टू रखने पे लगभग और लगभग किसके बराबर आ रहा है, सिक्स के बराबर आ रहा है। ठीक है, चलो आपने करना है क्या, आपने सिर्फ मैच करना है और आंसर लिखना है। चलिए x की वैल्यू थ्री तो ये थ्री वाला लाइन आपने यहाँ पे देखा, ये आ गया है इधर पे, जो कि किसके सामने, ठीक एट के सामने है, तो ये x की वैल्यू थ्री से y की वैल्यू एट। लास्ट में x की वैल्यू है फोर, तो आपने ये वाला ग्राफ का लाइन पकड़ लिया, आराम से आप जा रहे हैं ऊपर और ये कहाँ पे खत्म हो रहा है, टेन पे खत्म हो रहा है। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। आपको ग्राफ स्टडी करके ये फॉलोइंग टेबल को फिल करना था, तो ग्राफ की मदद से आपने जो जो वैल्यूज मिली उन सबको यहाँ पे फिल कर दिया है। चलो स्क्रीन करेंगे हम क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। पचास, सवाल नंबर फिफ्टी क्या है हमारा, draw a graph for the radius and circumference of a circle using a suitable scale. ठीक है, स्केल क्यों, बिकॉज वैल्यूज ऊपर नीचे हो सकती हैं। From the graph find the circumference of a circle when radius is 42 units. ठीक है, at what radius will the circumference of the circle be 220 units. ठीक है, चलिए ये दो सवाल है हमारे पास। सबसे पहले इस ग्राफ को बनाने के लिए हमें किसके बीच में कनेक्शन चाहिए, तो भाई रेडियस एंड सर्कमफेरेंस। इसमें से रेडियस होगा आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल, क्योंकि हर एक सर्कल का अलग अलग होता है और कितना भी हो सकता है। ठीक है, हालांकि सर्कमफेरेंस निकालने के लिए आपको हमेशा रेडियस या डायमीटर की जरूरत पड़ेगी, तो कौन किस पे डिपेंड कर रहा है उसके आप हिसाब से बताते हैं कौन सा इंडिपेंडेंट है और कौन सा डिपेंडेंट है। एंड अक्सर जब आप ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो आपको कई बार डिपेंडेंट वेरिएबल पहले मिल जाता है कि हाँ इसकी वैल्यू तो किसी की मदद से ही निकलेगी, अपने आप तो नहीं निकल सकती। भाई जैसे यहाँ पे है भाई सर्कमफेरेंस जो है वो किसी पे डिपेंड ही करेगा, उसके बिना तो कोई चांस ही नहीं है।
चलो अब सरकमफेरेंस का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपका आर है, जो रेडियस है, उसको आप रखेंगे एक्स पे और सरकमफेरेंस को रखेंगे आप वाई पे। अब आपका दिमाग कहना चाहिए कि भाई एक्स की अलग अलग वैल्यूज रखो, बिल्कुल सर। तो स्टार्ट कहां से करोगे आप? शून्य से कर सकते हो, वन से कर सकते हो, टू से कर सकते हो, लेकिन आपके सरकमफेरेंस के फॉर्मूला में पता है क्या आता है? पाई आता है। तो इसलिए आप ऐसी वैल्यूज रखो जहां पे आपके कैलकुलेशन आसान हो जाए। उदाहरण के तौर पे जब मैं रेडियस और सरकमफेरेंस की बात करूंगा तो रखा मैंने रेडियस शून्य, सरकमफेरेंस भी कितना? शून्य। रखा मैंने रेडियस सेवन सीधे नेक्स्ट, क्योंकि भैया सेवन रखने पे सीधे सीधे कैंसिल हो जाएगा, तो आपका सरकमफेरेंस कितना आएगा? 44 आएगा। कैसे पता सर? यहां पे पुट कीजिए two into twenty two by seven into seven, seven से सेवन कैंसिल, फोर्टी फोर। अगर आपने रखा रेडियस 14 तो सरकमफेरेंस कितना हो जाएगा सर? कैंसिल होके हो जाएगा यहाँ पे 88। आपने रखा रेडियस 21 तो कितना हो जाएगा? 7 21 कैंसिल, तीन बचेगा, तो 22 इंटू ट्वेंटी टू कितना हो जाएगा? इंटू थ्री, तो two into twenty two into three cancel होने के बाद तो ये हो जाएगा सिक्स, तो ट्वेंटी टू इंटू सिक्स करना पड़ेगा यहाँ पे हमें, तो आपको मिलेगा ट्वेंटी टू इंटू सिक्स करने पे six two twelve, six two twelve, one thirteen, one thirty two, कुछ इस प्रकार की वैल्यूज आपको यहाँ पे मिलना स्टार्ट हो जाएंगी। अब जब हम इसका ग्राफ बनाने का प्रयास करेंगे तो ग्राफ कैसा बनेगा? तो कुछ ऐसा आपका ग्राफ बनेगा, देखो यहाँ पे। लेकिन अब जब आप ग्राफ बनाने का प्रयास करोगे तो वैल्यूज का भी हमेशा ध्यान रखना पड़ता है, एक्स और वाई की वैल्यू का। एक्स की वैल्यूज कैसे निकाली आपने, देखो यहाँ पे, क्योंकि हमारी वैल्यूज 0, 7, 14, 21 एक फिक्स पैटर्न में चल रही हैं, तो हमने एक्स एक्सिस पे भी शुरू कहां से किया, जीरो के बाद सीधे सेवन से शुरू किया। पर नियम क्या कहता है, जो आपका पहले वाला गैप है वही गैप आप मेंटेन करेंगे। तो 7, 14, 21, 28, 35, 42 इस तरीके से आप 7 7 का गैप लेके चल रहे हैं, अलाउड है। ऐसा कोई नियम नहीं है कि आपको 10 का या 20 का या 100 का ही गैप रखना है, आप 7 का भी रख सकते हैं। बस खाली आप ये कोशिश करें कि आपका जो पहले वाला गैप है वही दूसरे में हो, वही तीसरे में, वही चौथे में, सारे में कंसिस्टेंट हो। ये नहीं कि पहले में रख दिया 7 और दूसरे में रख दिया 14, ऐसा करोगे तो गलत हो जाएगा। यदि आप सरकमफेरेंस भी देखें तो वो भी कैसा चल रहा है कि भाई एक वैल्यू 44, दूसरी 88, तीसरा 132, फिर चौथा हो जाएगा 176 जो कि है 44 का टेबल। तो आपने एक्स एक्सिस पे वाई एक्सिस पे भी क्या करे, वही वैल्यूज लिए जो कि आपके जवाब के रूप में आपको मिल रहे हैं कि भाई 44 के मल्टीपल्स मिल रहे हैं। क्या नियम है कि भाई जो एक बॉक्स का गैप है वही कंसिस्टेंट होना चाहिए, तो यहां भी 44 का गैप, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी, तो वो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, बस गैप कंसिस्टेंट होना चाहिए। और आपको ये मेंशन करना पड़ेगा कि आपने इस तरीके से थोड़ा अतरंगी सा गैप लिया है। आमतौर पे क्या होता है, एक बॉक्स मतलब एक, पर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे 7 है, यहाँ पे 44 है, तो ये आपको मेंशन करना पड़ेगा। तो आप क्या लिखोगे यहाँ पे, स्केल लिखोगे, किस किस का, पहले लिखोगे एक्स एक्सिस का। क्या है एक्स एक्सिस का स्केल, तो भाई 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू कितना है, 7, ठीक है, 7 यूनिट्स।
और वाई एक्सिस के लिए आपका स्केल है कि भाई वन सेंटीमीटर इक्वल्स टू 44 यूनिट्स, ठीक है, या फिर सेंटीमीटर स्क्वायर भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि सरकमफेरेंस है। नहीं सिर्फ सेंटीमीटर आएगा ना, स्क्वायर कहां से आएगा, एरिया थोड़ी है। तो ये आपने वैल्यूज लिख दी, उनको मार्क करना स्टार्ट किया, कुछ इस तरीके से आपका ग्राफ बनेगा। तीन या चार वैल्यूज तक जाएंगे तो भी आपका काम बन जाएगा, आपको ग्राफ का पैटर्न मिल जाएगा कि किस दिशा में वो आगे बढ़ रहा है। अब पहला सवाल, find the circumference of the circle when the radius is 42 units. तो रेडियस कितना बोला उन्होंने, 42 यूनिट्स बोला है, तो ये रहा 42। इसके सामने कितना सरकमफेरेंस है वो आपने पता लगाना है। तो भाई ये आ गया आपका 42 और यहां पे आ गया आपका 264। तो ये पॉइंट, इसको वेरीफाई करने के लिए आप सरकमफेरेंस का फॉर्मूला आपको पता है, रेडियस आपको सवाल में दिया है, मल्टीप्लाई करके अपना जवाब आप एक बार कंफर्म कर सकते हैं, 264 आएगा। पर हाँ, केवल मल्टीप्लाई करके जवाब लिख देंगे और ग्राफ में ऐसे शो नहीं करेंगे तो फिर आपके टीचर नंबर भी शो नहीं करेंगे, वो भी क्या लिख देंगे कि हमने मान लो कि दे दिए, भले मिलेंगे नहीं, ठीक है। चलो अगला, at what radius will the circumference of the circle be 220 units. अब कहां से शुरू करना है, 220 यूनिट से शुरू करना है। तो पहले रेडियस दिया था, फिर सरकमफेरेंस निकालने को बोला था, अब की बार सरकमफेरेंस दिया है और रेडियस निकालने को बोला है। तो 220 के सामने x की वैल्यू कितनी है, 35 है, तो वही हमारा जवाब होगा। और हम क्या करेंगे, हम ऐसे ग्राफ पे जो भी हमने बनाए वहां पे ऐसे हाईलाइट भी कर देंगे कि हाँ देखिए ये हमारा जवाब है, एक 35 दूसरा 264। कैसे किया आपने, पहले ग्राफ बनाया, उसके स्केल लिखे, उसके बाद फिर उत्तर पुस्तिका में उत्तर लिखा, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ पे 10 10 20 20 का गैप रख सकते हैं, लेकिन फिर भी बहुत बड़ी वैल्यूज हैं तो आपको थोड़ी कठिनाई आएगी। और कोइंसिडेंटली क्योंकि गैप कंसिस्टेंट है हर जगह 44 44 का, तो फिर आप आसानी से ये वाला पैटर्न यूज करके अपना सवाल का जवाब ढूंढ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। बस खाली ये ध्यान रखें कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो, आप गैप सही ले रहे हो, जो भी गैप आपने लिया है वो कंसिस्टेंट हो, और जो भी गैप आप ले रहे हैं उसको स्केल के रूप में ऊपर मेंशन कर दें, ठीक है। चलिए स्क्रीन यहां पे हो जाती है क्लियर। सवाल नंबर इक्यावन हम देख लेते हैं क्या बोल रहा है हमसे कि the graph shows the maximum temperature recorded for two consecutive weeks in a town, ठीक है। चलिए ये दो हफ्तों में टेम्परेचर दिखाया आपको मेजर करके। Study the graph and answer the following question. आपको जो ग्राफ दिए उनका यूज करके केवल सवालों का जवाब देना है। पहला सवाल, what information is the given by the two axis, ठीक है। दोनों एक्सिस मतलब एक्स और वाई एक्सिस आपको क्या जानकारी दे रही है, ठीक है। तो भाई एक्स एक्सिस बता रही है आपको कि कौन से क्या किस दिन पे हम लोगों ने टेम्परेचर रिकॉर्ड किया। तो एक्स एक्सिस पे आपको क्या मिल रहा है देखने को, देखो वहीं पे लिखा भी हुआ है कौन सा है? डेज ऑफ द वीक, तो आप वही लिख सकते हैं डेज ऑफ द वीक। देखिए ये इंग्लिश नहीं है, मैथ्स है, तो केवल मुद्दे की बात लिखेंगे तो चलेगा, पूरा सेंटेंस नहीं भी लिखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद फिर मैक्सिमम टेम्परेचर, तो वाई एक्सिस पे क्या दिखा रहा है? वाई एक्सिस पे दिखा रहा है temperature throughout the two weeks, दो वीक्स में कितना टेम्परेचर हो सकता है, ठीक है। या आप केवल टेम्परेचर भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एक्स पे दिखा रहा है डेज, वाई पे दिखा रहा है temperature. In which week was the temperature higher on the most days, ठीक है, किस हफ्ते में ज्यादातर दिन आपका जो टेम्परेचर था वो हाई था। कैसे पता लगाओगे? देखो डॉट वाला है फर्स्ट वीक का और डार्क वाला है सेकेंड वीक का। तो यहां पे देखो संडे को कौन ज्यादा है? सर फर्स्ट वीक ज्यादा है, ठीक है। मंडे को सेकेंड वीक ज्यादा है, ठीक है। ट्यूसडे को, ट्यूसडे को वापस फर्स्ट वीक ज्यादा है। वेनसडे को दोनों बराबर हैं तो कोई विजेता नहीं, तो हमने डैश लगा दिया। थर्सडे को ऑब्वियसली बात है वीक वन ज्यादा है, जिसकी लाइन कैसी है, डॉट डैश डैश जैसी है। फ्राइडे को भी वही ज्यादा है, तो और सैटरडे को भी वही ज्यादा है। तो हफ्ते में छह में से एक दो तीन चार पांच दिन ऐसे हैं जब वीक टू वीक वन का टेम्परेचर ज्यादा था और वीक टू का कम था। तो इन विच वीक, तो भाई वीक वन, वीक वन में the temperature is higher as on most of the days. पांच दिन क्या है वीक वन में टेम्परेचर ज्यादा, ब्रैकेट में लिख भी सकते हैं फाइव डेज। बाकी बचे हुए दो दिन की क्या कहानी, एक दिन वीक टू का ज्यादा है और एक दिन दोनों बराबर है, ठीक है। चलो अगला सवाल, on which day was the temperature same as for both the weeks, किस वीक में दोनों दिन सेम टेम्परेचर? देखो हमने यहाँ पे डैश लगाया, कौन सा दिन था वो? वेनसडे का दिन था जहां पे दोनों ग्राफ मीट हो रहे हैं, तो वेडनेसडे बुधवार का दिन, ठीक है। तो बुधवार के दिन दोनों के टेम्परेचर सेम थे, यहां पे आप देख सकते हैं। स्क्रीन क्लियर। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इसी का डी पार्ट है, on which day was the difference in temperature the maximum, ठीक है, सबसे ज्यादा गैप। देखो डिफरेंस मतलब हो गया गैप या फिर बड़ा, बड़ा माइनस छोटा करने में सबसे ज्यादा वैल्यू। तो जैसा कि आप ग्राफ में भी देख सकते हैं, ये जो फ्राइडे है यहां पे आपका गैप सबसे ज्यादा दिख रहा है, वो भी क्लियरली, ठीक है। देखो ट्यूसडे में भी अच्छा गैप है लेकिन वो साफ साफ छोटा है, मंडे को भी गैप है लेकिन वो छोटा है। तो आप क्या मार्क करोगे? आप मार्क करोगे फ्राइडे। ऑन विच डे, तो भाई देख के ही समझ में आ रहा है कि फ्राइडे को होगा ऐसा। What were the temperatures for both the weeks on Thursday? Thursday को कितना टेम्परेचर था आपको वो बताना है। चलिए थर्सडे को ढूंढिए, आपने थर्सडे को ढूंढ लिया होगा अब तक। देखिए क्या क्या वैल्यूज दे रहा है थर्सडे। तो एक होगी वीक वन की जो कि हम यहाँ पे मार्क करेंगे, दूसरी होगी वीक टू की जो कि यहाँ पे मार्क की जाएगी। तो वीक वन में 36 और 38 के बीच में, मतलब 37, तो वीक वन में होगा टेम्परेचर कितना? 37। और वीक टू में यदि आप देखेंगे तो कितना है टेम्परेचर, देखो वहां पे लाइन कहां जा रही है, 34 की तरफ जा रही है, तो 34 ऑब्वियस सी बात है डिग्री सेल्सियस, तो यहां पे भी डिग्री सेल्सियस। चलिए, on which day was the temperature 35 degree for the first week. अब आपको फर्स्ट वीक की ही चर्चा करनी है सवाल में, और कितना चाहिए टेम्परेचर, 35 चाहिए। तो आप क्या कर सकते हैं, पहले ढूंढो 35 है कहां, सर 34 और 36 के बीच में, तो 35 पे आपने एक लाइन ड्रॉ कर दी। अब क्या ढूंढो, क्या वीक वन का कोई पॉइंट 35 पे आ रहा है? जी हाँ सर, ये रहा वीक वन का पॉइंट जिसको आप संडे बोलते हैं, उस दिन वो पॉइंट आ रहा है 35 पे। तो किस दिन पे? संडे के दिन। चलिए, संडे को 35 डिग्री का माहौल था, थोड़ी सी गर्मी थी, और आप अब हम आ गए हैं अगले दिन की तरफ, अगले सवाल की तरफ। On which day was the temperature highest for the second week. Second week में देखो ये रहा आपका सेकेंड वीक है ना, इसमें सबसे ज्यादा हाईएस्ट कब जा रहा है, देखो 32 है, यहाँ पे 35 है, यहाँ पे 33 है, यहाँ पे 36, फिर यहाँ पे 34, यहाँ पे 32 और लास्ट वाले में 33। तो सबसे ज्यादा जो हाईएस्ट जा रहा है वो ये वाली वैल्यू जा रही है जो कि है 36। तो भाई वीक टू में 36 जो है हाईएस्ट वैल्यू किस दिन है, वेडनेसडे के दिन। तो व्हाट ऑन विच डे, तो भाई बुधवार के दिन सबसे ज्यादा थी गर्मी और टेम्परेचर कितना था, 36 डिग्री सेल्सियस। इस तरीके से आप ब्रैकेट में लिख के अपना आंसर कंप्लीट करें, जवाब भी लिखें, और अगर आपके लिए पॉसिबल है कि नंबर्स लिखना है तो वो भी लिख दीजिए भाई 36, ठीक है। चलो यहाँ पे आप लिख सकते हैं स्क्रीन को क्लियर करने के बाद अगले प्रश्न की ओर रुख। सवाल नंबर 52 क्या बोल रहा है यहाँ पे, द ग्राफ गिवन बिलो, फिर से हमारे पास एक ग्राफ है, gives the actual and expected sales of cars of a company for six months. अगले छह महीने में कितनी सेल्स होंगी, कैसा होगा, वो आपको बताया है ग्राफ के थ्रू। आपको इस ग्राफ को पढ़ना है, स्टडी करना है और उसके बाद आंसर करना है इन सवालों को। चलो सबसे पहले ऑप्शन, पहला सवाल क्या बोल रहा है, in which month was the actual sale same as the expected sale. देखो क्या बताया उन्होंने, एक्चुअल और एक्सपेक्टेड सेल्स। देखो क्या होता है बेसिकली, आप अपनी जो भी कंपनी होती है वो एक एक्सपेक्टेड सेल्स निकालती है कि मतलब इस महीने में हमारा कितना सामान बिकेगा, ठीक है। असल में कितना बिका वो तो महीना खत्म होने के बाद मालूम चलेगा, पर महीने के स्टार्टिंग में या फिर तीन महीने में एक बार वो लोग पहले से सोच लेते हैं कि भैया ओके इस महीने में इतनी सेल्स होगी, तो हमें उस हिसाब से अपनी चीजों को अपडेट रखना है भाई, अपने अपने लोगों को अपडेट रखना है, गाड़ियां जो भी हमारी चीजों भी सेल्स का सामान है उसको सबको अपडेट रखना है रिक्वायरमेंट के हिसाब से। चलो पहला सवाल है यहाँ पे हमारा, in which month was the actual sale same as the expected sales. भैया जितनी आपने सोची थी और जितनी हुई उन दोनों में कोई भी गैप नहीं है, दोनों एग्जैक्टली सेम हो, मतलब आपके दोनों ग्राफ वहां पे क्या होंगे, मीट होंगे, जैसा कि यहां पे हो रहा है आपके ऑप्शन मतलब कौन से महीने में, अप्रैल के मंथ में। तो भाई अप्रैल के मंथ में ऐसा ही हुआ है कि जितना सोचा था उतनी ही सेल्स हुई हैं। और यदि हम इसको नंबर्स की संख्या में देखें तो ये होगा इधर पे जो कि है 150 और 100 के बीच में। तो 100 और 150 के बीच में मतलब दोनों का एवरेज जब आप निकालेंगे तो 125 आएगा। कौन से महीने में, अप्रैल के मंथ में। और कितनी है आपकी सेल्स, 125। ठीक है, यूँ देखें तो 100 और 150 के बीच में 50 नंबर आते हैं, पर क्योंकि एग्जैक्टली बीच में है तो आप उन दोनों की मिडिल वैल्यू लेंगे जो कि 125 होगी। चलो सेकंड है हमारा question, for which month was the difference in the actual and expected sales maximum. ठीक है, मैक्सिमम मतलब सबसे ज्यादा गैप। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि भाई एक्चुअल सेल्स और एक्सपेक्टेड सेल्स में सबसे ज्यादा गैप नजरों से जो हमें दिख रहा है, मतलब प्रथम दृष्टया वो दिख रहा है मार्च के महीने में। ठीक है, तो बाकी सारों में क्या है, गैप तो है लेकिन मार्च के बराबर तो कहीं नहीं, बाकी जगह पे गैप थोड़ा सा कम है। तो ये लगभग हो गया देखो 150 और यहाँ पे ये 100 के भी नीचे यहाँ कहीं आ रहा है, मतलब 75 पे आ रहा है। तो आप लिख सकते हैं किस महीने में है, तो भाई मार्च के मंथ में है, जहाँ पे एक्सपेक्टेड थी आपकी 150, एक्चुअल में हुई मे बी 75। तो आपने क्या किया वहाँ पे देखा कि डिफरेंस सबसे ज्यादा है, 75 का डिफरेंस है, परंतु आप नंबर ना भी लिखें, कैलकुलेशन ना भी करें तो भी चलेगा। चलिए, in which for which month was the difference in the actual and expected sales the least, सबसे कम गैप। अब यूँ देखा जाए तो सबसे कम गैप तो भाई अप्रैल के मंथ में है, एग्जैक्टली बराबर हो गई यहाँ तो सेल्स, तो गैप कितना हुआ जीरो। उसके अलावा अगर आप देखें तो बाकी सब में तो गैप दिख ही रहा है। मिनिमम का गैप मतलब लीस्ट, मतलब देयर इज नो डिफरेंस भी काउंट होगा उसमें, तो अप्रैल के मंथ में there is least difference, that is zero के बराबर। उसके अलावा यदि आप देखना चाह रहे हैं तो देखो यहाँ पे जो गैप है वही गैप इधर भी दिख रहा है एक बॉक्स का, तो आप जनवरी और जून को भी अपना आंसर बना सकते हैं, लेकिन वहाँ पे जीरो वाला अगर आप इग्नोर करेंगे तो, जो कि हम नहीं करना चाह रहे हैं, बिकॉज वो भी डिफरेंस लीस्ट का मतलब सबसे छोटा, तो सबसे छोटा जीरो हो जाएगा फिर तो, इसलिए जवाब क्या होना चाहिए, अप्रैल ही होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। सवाल नंबर डी क्या बोल रहा है हमसे, what was the total sales of cars in the month Jan, Feb and March. इन तीनों महीनों में कितनी कार सेल हुई ये आपको बतानी है। देखो ये वाला ग्राफ नहीं लेंगे हम क्योंकि वो एक्सपेक्टेड है कि इतनी होनी चाहिए थी, पर क्या असल में उतनी हुई? नहीं सर, हमें जो असल नंबर्स मिलेंगे वो मिलेंगे एक्चुअल सेल से। तो कृपया इस बात का विशेष ध्यान रखें कि भाई जनवरी में कितनी हुई, फेब में कितनी हुई है सेल्स और मार्च में कितनी सेल्स हुई है। ठीक है, तो जो नंबर है वो 100 और 50 के बीच में, मतलब 75 आप बोल सकते हैं। तो जनवरी में 75, उसके बाद फरवरी में 100 जो कि वहां पे दिख रहा है, और मार्च में वापस 75। टोटल करेंगे आप इसको तो पांच और पांच दस, सात और सात चौदह, एक पंद्रह, एक और एक दो, तो 250 कार्स इन्होंने सेल की हैं। कब? जनवरी, फरवरी और मार्च में मिला के। एक चीज और, एक्सपेक्टेड और सेल्स में डिफरेंस होता है। एक्सपेक्टेड आपकी अलग थी लेकिन आपने असल में कुछ अलग की, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, ठीक है। चलिए अब आगे, what is the average sales of car in the last three months. अब लास्ट थ्री मंथ्स की बात कर रहा है, मतलब अप्रैल मई जून। तो अप्रैल में कितनी सेल्स हैं? तो भाई अप्रैल में यहां पे हमने देखा 125। मई में कितनी सेल्स है? तो मई की वैल्यू आपको यहां से मिल जाएगी लगभग 100, और जून की वैल्यूज आप यहां से निकाल सकते हैं जो कि होगी 125, ठीक है। तो अप्रैल में 125, मैं यहां पे लिख रहा हूं अप्रैल में 125, ठीक है। मई में 100, तो मई में आ जाएगा आपका 100 का फिगर, और जून में वापस 125, ठीक है। अब इनको निकालना है एवरेज, तो एवरेज कैसे निकालते हैं सर? एवरेज मतलब होता है पहले हम टोटल करेंगे, उसके बाद नंबर ऑफ क्वांटिटी से डिवाइड करेंगे। तो पांच और पांच दस, दो और दो चार एक पांच, एक कैरी, तो यहाँ पे हो जाएगा नहीं नो कैरी बिकॉज दो दो चार एक पांच हो जाएगा, एक दो तीन थ्री फिफ्टी। और ये कितने महीनों में हुआ है? तीन महीनों में। तो एवरेज निकालने के लिए आपको डिवाइड बाय थ्री करना पड़ेगा। तो 125, 5 और 5 10, 2 2 4 1 5, ठीक है। 350 डिवाइड बाय 1 डिवाइड बाय 3 करेंगे तो आपको मिलेगी आपकी एवरेज सेल्स। कैसे निकालते हैं किसी भी चीज का एवरेज? टोटल करके डिवाइड करना है कितने आपके पास ऑब्जर्वेशन थे। तो अप्रैल मई जून ये तीन ऑब्जर्वेशन थे, ठीक है। चलिए डिवाइड किया आपने, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, ट्वेंटी बचेगा, थ्री सिक्स जा एटीन, तो one one six point six seven आप लिख सकते हैं या फिर वन वन सेवन अप्रॉक्स लिख सकते हैं, एक ही बात है, ठीक है। चलिए अब अगला, find the ratio of sales in the first three months to last three months, ठीक है। पहले तीन महीने की सेल्स और बाद के तीन महीने की सेल्स का आपने रेशियो बताना है। तो वहां ग्राफ का तो कोई काम नहीं क्योंकि नंबर्स आप पहले ही निकाल चुके हैं, ठीक है। तो रेशियो निकालना है आपको, रेशियो क्या होगा? फर्स्ट थ्री मंथ्स का है कितनी सेल्स? 250। लास्ट तीन महीने की सेल कितनी है? 350। तो ये पहले तीन महीने आ गए, ये बाद के तीन महीने आ गए, इनका आपको निकालना है रेशियो। जीरो जीरो कैंसिल, फाइव के टेबल से फाइव अपॉन सेवन, मतलब फाइव इज टू सेवन होगा आपका यहाँ पे उत्तर। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। क्या कोई दिक्कत? नहीं सर, आसान था। अगर आपको ई, डी और ई पार्ट आपका करेक्ट है तो फिर तो रेशियो निकालना है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। फाइव इज टू सेवन आपका मोस्ट सिंप्लीफाइड आंसर है, इससे सिंप्लीफाई हो नहीं सकता। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले पार्ट की तरफ जो कि आपके लिए है बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन।
अबाउट magnet brains की वेबसाइट, पहले हम आपको पूरी कहानी समझाते हैं ये वेबसाइट क्यों बनी। तो बेसिकली हुआ ये कि हमारे यूट्यूब का जो चैनल उस पर बहुत सारे वीडियोस हैं और हर दिन हम लोग नए वीडियोस अपलोड करते हैं और नए वीडियोस के अपलोड के साथ साथ हर दिन हमें नए ईमेल्स भी आते हैं, मैसेजेस भी आते हैं, लाइक यूट्यूब कमेंट्स भी आते हैं स्टूडेंट्स के कि हमें ये प्लेलिस्ट नहीं मिल रही, हमें ये वीडियोस नहीं मिल रहे, हमें ये लेक्चर्स नहीं मिल रहे, क्या आपने ये लेक्चर्स नहीं बनाए हैं, क्या आपने ये नहीं पढ़ाया है। तो आप सबकी रिक्वायरमेंट्स को और आप सबके डाउट्स को क्लैरिफाई करने के लिए हमने एक वेबसाइट डिजाइन की है जहां पे हम हर एक क्लास का हमने अलग-अलग एक प्लेटफॉर्म सा बना दिया कि आपको जो भी चीज पढ़नी है अपना एरिया आइडेंटिफाई कीजिए, आपको क्या पढ़ना है, किस चीज में आपकी रुचि है, किस क्लास में आप पढ़ रहे हैं, उसके हिसाब से आप उसके टैब पे क्लिक करेंगे। उदाहरण के तौर पे यदि आप ncert exemplar पढ़ना चाहते हैं, आप ncert exemplar के टैब पे क्लिक कीजिए। छठवीं से लेकर दसवीं तक की, बारहवीं तक की सारी एग्जाम्पलर्स आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाती हैं। उदाहरण के तौर पे आप कक्षा आठवीं के एग्जाम्पलर पढ़ना चाहते हैं तो आप यहाँ पे वॉच now के टैब पे क्लिक कीजिए। कुछ इस तरीके से अंदर आपको एक चैप्टर वाइज लिस्ट मिल जाती है, हर एक चैप्टर में कितने लेक्चर्स है वो जानकारी मिल जाती है, हर एक लेक्चर की क्या ड्यूरेशन है, टीचर ने उसमें क्या पढ़ाया है, वो सब आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाता है। तो मान लो अगर आपने मंडे को कोई वीडियो देखा, कोई सेशन देखा और आप वेडनेसडे को कंटिन्यू करना चाह रहे हैं तो आप लिस्ट से देख के आसानी से अंदाजा लगा सकते हैं। यहां पहुंच के बस आपको वॉच now के टैब पे क्लिक करना है और आपके यूट्यूब वीडियोस की तरह ही यहाँ पे भी वीडियोस ओपन हो जाएंगे। ये वीडियोस वही टीचर्स के हैं जो आपको यूट्यूब पे पढ़ाते हैं, सेम क्वालिटी सेम कंटेंट, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। केवल एक अच्छी बात यहाँ पे ये होती है कि ना कोई एडवर्टाइजमेंट है, ना कोई डिस्ट्रैक्शन है और ना ही कोई नोटिफिकेशन, कोई सजेशन, कुछ नहीं। केवल और केवल आपका पूरा फोकस रहेगा अपने कॉन्सेप्ट को लर्न करने पे और अच्छे से पढ़ाई करने पर, जो हम हमेशा चाहते हैं आपके लिए। And with this we come to the end of our session. इस सेशन में हमने क्या देखा, तो भाई इस सेशन में हमने हमारा जो कक्षा आठवीं का जो गणित है उसका जो एग्जाम्पलर पार्ट है उसका unit 12 हम सॉल्व कर रहे थे, जिसका नाम है introduction to graphs. उसके हमने ट्रू और फॉल्स और fill in the blanks and कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सॉल्व करने का प्रयास किया। तो ये सेशन में हमने काफी सारे क्वेश्चन सॉल्व किए। आपको इन सारे क्वेश्चंस को एक बार रिपीट करना है ताकि आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। एक और चीज, प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड यस वीडियो को शेयर जरूर करें, बिकॉज ज्ञान आप जितना बांटेंगे, जितना आप दूसरों तक पहुंचाएंगे, उतना आपका भी वृद्धि होगी उस चीज में। बाकी तो अपना ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। Stay home, stay safe, take care, bye bye, good day, see you soon.